हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल भाई? This side Zeeshan your maths mentor, और आप सभी का स्वागत करता हूं इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Magnet Brains, जहां आपको K twelve that is kindergarten से लेकर class 12 तक के सारे बच्चों को free of cost education provide कराई जाती है और सारे के सारे वीडियोस होते हैं top class quality content rich, जो कि आपको हर एक चीज डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं। जी हां, हमारी पूरी टीम मिलकर आपको cbse इंग्लिश मीडियम वाले बोर्ड वाले बच्चों को K twelve that is kindergarten से class 12 सारे बच्चों को डिटेल में हर एक सब्जेक्ट का, हर एक चैप्टर का, हर एक कॉन्सेप्ट समझाते हैं और आपको हमारे वीडियोस में एनसीईआरटी के इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन मिलेंगे। आपको एनसीईआरटी की एक्सरसाइजेस, हर एक चीज, एनसीईआरटी के questions, concepts, in text questions, MCQs, MIQs, everything you will get free of cost. आपको हर एक चीज डिटेल में एक्सप्लेन्ड मिल जाएगी। इसी के साथ हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए Magnet Brains Hindi medium channel बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है। आपके जितने भी हिंदी मीडियम के मिलने वाले बच्चे हैं उनको आप कन्वे कर सकते हो कि भाई Magnet Brains Hindi medium channel पर क्लास 6 से लेकर class 12 हिंदी मीडियम से related Delhi board, UP board, MP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड, ये पांच बोर्ड से रिलेटेड जो भी बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं वो वहां पर जाकर बढ़िया वाली अपनी पढ़ाई कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। वहां पर भी क्वालिटी रिच कंटेंट उन सभी बच्चों को प्रोवाइड कराया जा रहा है। इसी के साथ अगर आपको नोट्स की आवश्यकता है specially for class 6 to 12 English medium CBSE board, तो उनके लिए नोट्स डाउनलोड करने की बढ़िया सुविधा है। आप हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन पे जाके Grab E-Notes पे क्लिक करके टॉप क्लास नोट्स डाउनलोड कर सकते हो। हम सारा कोर्स आपको free of cost cover up कराते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, सारे वीडियोस आपको प्रॉपरली हमारे एक फॉर्मेट में अरेंज प्लेलिस्ट के फॉर्म में मिल जाते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, वेबसाइट पर और एप्लीकेशन पर। This side Zeeshan, आज आपको, आपको class 12 को एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाने वाला हूं भाई, that is called as type of function वाली कंडीशन जो चल रही है, टाइप्स ऑफ फंक्शन वाला जो सीरीज चल रहा है, क्योंकि इसमें भी चार पांच वीडियोस रहे हैं अपने, तो इसमें आज जो हम आपको पढ़ाने वाले हैं भैया उसका नाम है one one onto और bijective function. देखो इस नाम में दो टाइप के functions छुपे हुए हैं। अगर तुम ढंग से अच्छे से देखो तो आपको, अगर आपने प्रीवियस वीडियोस मेरे पढ़े हुए हैं तो एक है one one function और एक है ऑन टू फंक्शन। तो एक ऐसा फंक्शन जो वन वन और ऑन टू दोनों टाइप का फंक्शन की कंडीशंस को कवर अप करता हो, फॉलो करता हो, उस फंक्शन को हम one one onto function बोलते हैं। ऐसा फंक्शन जो वन वन और ऑन टू दोनों हो, ऐसा फंक्शन जो इंजेक्टिव और सर्जेक्टिव दोनों हो, उसको हम बोलेंगे one one onto function या फिर bijective function. तो सर इसी फंक्शन के बारे में हमको डिटेल में पढ़ना है, एक आध दो एग्जांपल्स भी देखेंगे सो that आपका क्लियर हो जाए सारा concept related to this topic. Because मेरे प्यारे बच्चे सबसे ज्यादा फंक्शन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस अगर आपके class 12 में पूछे जाते हैं तो वो वन वन से रिलेटेड पूछे जाते हैं Onto से रिलेटेड पूछे जाते हैं and one one onto इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं। चौथा टाइप का भी फंक्शन है मैनी वन फंक्शन, वो इसके वीडियो के बाद आपको दिया जाएगा वीडियो, पर उससे इतना ज्यादा कुछ मैं कह सकता हूं डेंस पूछा नहीं जाता, तो इसीलिए इस पे मैं ज्यादा फोकस कर रहा हूं, ठीक है। तो अच्छे से तमीज से इज्जत के साथ पढ़ लो भाई इस सारे टॉपिक को, इन सारे इस, इस टॉपिक के सारे पॉइंट्स को अच्छे से लिख लेना, अच्छे से समझ लेना, दिमाग में ठूस लेना, सो that कोई भी समस्या कोई भी दिक्कत आपको ना आए। चलते हैं, शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले पेन पेपर दोनों लेकर बैठो, साथ ही साथ साथ में प्रैक्टिस करते जाना, पेशेंस रखना, तब जाके प्रोग्रेस होगी, ठीक है। चलते हैं आगे, इन पांच पी को दिमाग में रख लेना। सर सबसे पहला पॉइंट पढ़ो बेटा, Bijective function connects elements of two sets such that it is both one one and onto. देखो आगे बढ़ने से पहले या कुछ समझाने से पहले मैं तुमको एक बात बता देता हूं। सबसे पहले हमने पढ़ा था one one function. सर हमने क्या पढ़ा था? one one function, ठीक है, one one function. और इसको अगर आप ध्यान से याद करो तो आपको एक दूसरा नाम भी बताया था, इंजेक्टिव। क्या बताया था सर? Injective function. इसको हम इंजेक्टिव फंक्शन भी बुलाते थे, है ना। आपको मेरे इस जो अभी आप वीडियो देख रहे हो इसके पहले का पहला सेकंड लास्ट वीडियो आपने ध्यान से अगर देखा हो तो आपको याद होगा। फिर सर उसके बाद मैंने आपको दूसरा एक और फंक्शन पढ़ाया था, that is called as onto function. क्या सर? Onto function. अब ये क्या होता है सर? ऑन टू फंक्शन का मतलब होता है, मतलब ऑन टू फंक्शन को हम एक और नाम से जानते हैं, that is surjective. क्या sir? Surjective function, surjective function, ठीक है सर, ये हो गया हमारा सर्जेक्टिव फंक्शन। लास्ट अब हम जो पढ़ने वाले हैं तीसरा, that is मेरे प्यारे बच्चे जो तीसरा वीडियो अभी आप देख रहे हो, it depends upon two things. Sir ऐसे functions जिनको हम one one onto दोनों कह सकते हैं, one one onto, one one onto function, ठीक है। और we can say that bijective, और या फिर हम इनको बाइजेक्टिव भी बोल सकते हैं। तो सर ये क्या लिख रहे हो और क्यों लिख रहे हो, मैं बताता हूं, सुनो सुनो। बात नंबर एक, ये जो बाई का मतलब है ना, देखो सबके आगे जेक्टिव लगा हुआ है, जेक्टिव जेक्टिव है ना, जेक्टिव, तो इसमें तो कुछ भी खास नहीं है, तीनों के आगे जेक्टिव लगा हुआ है। जो मेन चीज है ना वो बाई का मतलब, और बाई का मतलब होता है बेटा टू, बाई का मतलब होता है टू, बाइनोमियल आपने पढ़ा होगा, बाइनोमियल है ना, बाई क्वाड्रेटिक, तो ये बाई का मतलब बेटा टू होता है। और अगर इसका मतलब टू होता है तो ऐसा क्या सर, बाई का मतलब होता है सर भी आ जाएगा और इन भी आ जाएगा, दोनों, टू का मतलब है दोनों, इंजेक्टिव भी और सर्जेक्टिव भी, इसीलिए इसका नाम रख दिया बाइजेक्टिव, ठीक है। One one onto, इसके नाम से तो क्लियर समझ में आ रहा है, ऐसा फंक्शन जो one one function भी हो और साथ में ऑन टू भी हो, that is called as a one one onto function, या we can say that it is also called as bijective function, ठीक है सर।
मतलब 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 अगर आपको वन वन की कंडीशन याद है, अगर आपको one one function की कंडीशन याद है तो आपको याद होगा वन वन और ऑन टू दोनों को रिवाइज कराना पड़ेगा। इसके लिए थोड़ा वन वन पे फोकस करते हैं सर। सर ये हो गया एक सेट, ये हो गया दूसरा सेट, ठीक है सर। यहां पर सर मान लेते हैं हमारे पास है ए बी और सी, ठीक है सर। यहां पर है हमारे पास वन टू थ्री फोर, ठीक है सर। अब यहां पर समझना बात को मेरी, मैंने कहा गौर से सुनना कि सर जो टू है ना उसकी इमेज है टू, जो ए है ना उसकी इमेज है टू। इमेज का मतलब सर इसका कनेक्शन टू से है, ये प्री इमेज हो गई, ये इमेज हो गई। मतलब जो भी फंक्शन होगा जब हम उस फंक्शन में इनपुट के तौर पर ए डालेंगे तो आउटपुट मिलेगा टू, ये होता है, ठीक है सर। सर मान के चलो बी का जो आउटपुट है वो फोर है, मतलब बी हो गई प्री इमेज, फोर हो गई इमेज, है ना, बी हो गई डोमेन का पार्ट और फोर हो गया रेंज का पार्ट। तो मतलब अगर हमने किसी फंक्शन में जो फंक्शन दिया होगा उसमें अगर इनपुट के तौर पर बी डाल दिया तो हमको आउटपुट में फोर मिल गया होगा। यस सर, यही तो मतलब होता है। सर सी जो है, अब गौर से सुनना, सी जो है वो थ्री हो गया, सी जो है वो थ्री हो गया, मतलब सी में सी को हमने इनपुट मान लिया और फंक्शन में वैल्यू डाल दी तो आउटपुट मिल गया थ्री। अब ये एग्जाम्पल है बेटा one one function का। कैसे सर, मैं बताता हूं। one one function सेज कि आपको एक चीज बहुत गौर से देखनी है, क्या देखो फंक्शन का मतलब क्या होता, सारे इनपुट के आउटपुट होने चाहिए, पहली बात, ठीक है। और one one function का मतलब क्या होता, one one function का मतलब होता कि अगर टू के लिए, सॉरी, अगर ए के लिए टू इमेज बन गई, अगर ए के लिए टू इमेज बन गई तो अब ये टू जो है वो किसी और की इमेज नहीं होगी, ये आप कह सकते हो रिजर्वेशन हो गया, ठीक है सर। अगर बी के लिए फोर इमेज हो गई तो अब ये फोर रिजर्व्ड हो गई है बी की इमेज बनके, तो ये बी की हो गई भैया। ऐसे अगर थ्री, अगर थ्री सी की इमेज है तो फिर ये सी के लिए ही रिजर्व्ड हो गई, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये थ्री सी की भी इमेज हो जाए और ए की भी इमेज हो जाए, ये गलत है, ये वन वन में नहीं है अलाउड। वन वन समझ गए कि every element in set first will have an image in set two. Set first में हर एलिमेंट की कोई ना कोई इमेज होगी सेट टू में, और वो यूनिक इमेज होगी, मतलब वो सारी इमेजेस, वो इमेजेस जो ए से कनेक्ट हो गई वो ए की ही रहेगी, ये किसी और की इमेज नहीं बन सकती। अब सर थ्री जो है वो सी की अगर इमेज हो गई तो वो सी की ही इमेज रहेगी, वो किसी और की इमेज या किसी और का आउटपुट नहीं बन सकती, समझ रहे हो ना। फोर अगर बी की इमेज हो गई तो फोर अब सिर्फ बी का ही आउटपुट रहेगी, फोर किसी और का आउटपुट अब नहीं आ सकता। बचा सर वन, तो वन को बचा रहने तो कोई समस्या नहीं है। ये हो गया one one function. क्या हो गया? One one function. अच्छा ऑन टू क्या होता है सर, गौर से सुनना बेटा, ऑन टू क्या होता है सर? ऑन टू फंक्शन ऐसा फंक्शन होता है जो इस वाले सेट में इंपॉर्टेंस देता है, इस सेट को इंपॉर्टेंस देता है। मतलब सर बताता हूं, मतलब बहुत गौर से देखना, ठीक है सर, ध्यान से देखना जरा, ठीक है। इस सेट के चारों के चारों एलिमेंट्स इमेज होनी चाहिए। इस सेट के, सेकंड सेट के ऑन टू की बात कर रहा हूं। ऑन टू फंक्शन क्या कहता है कि सर सेकंड सेट जो है उसके हर एलिमेंट की प्री इमेज होना तय है, जरूरी है। मतलब ये एक इमेज होनी चाहिए और अगर ये इमेज होगी तो इसकी प्री इमेज होगी, इसका कनेक्शन फर्स्ट सेट से होगा। समझ गए? Every element in set second, every element in set second must be a, must be an image. Image हो, वन किसी ना किसी की इमेज होगी, टू होगी भैया, इमेज होना जरूरी है, थ्री भी होगी, फोर भी होगी। और अगर ये इमेज है तो इनकी प्री इमेज होगी। भाई इमेज अगर होगी, कोई चीज को आप इमेज कह रहे हो तो इमेज कैसे बनती है? किसी चीज की प्री इमेज से। भैया प्री इमेज इमेज बनाती है, इमेज प्री इमेज से बनती है, खत्म। तो सर हम कह सकते हैं कि मान के चलो जो ए है उसकी इमेज है वन, जो बी है उसकी इमेज है वन, जो सी है, गौर से सुनिएगा, जो सी है नहीं, जो बी है उसकी इमेज है टू और जो सी है उसकी इमेज है फोर। अब यहां पर हमने कहा कि यार थ्री तो रह गया बच्चा, थ्री तो रह गया यार, थ्री बेचारा कांप रहा है कि सर थ्री क्या है, थ्री क्या है सर, थ्री क्या है। अगर यहां एक भी एलिमेंट ऐसा रह जाए जिसका यहां कोई भी प्री इमेज ना हो, कंडीशन फुलफिल नहीं हुई, ये ऑन टू नहीं होगा। समझ गए? तो ऑन टू होने के लिए बात ऐसी है कि सर अगर मान के चलो इसको हटा दिया तो अब ये ऑन टू हो जाएगा कि सर सेकंड वाले सेट में वन है, टू है, फोर है, वन ए की इमेज है, टू बी की इमेज है, फोर सी की इमेज है। बात क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है। मान के चलो इसको भी हटा दूं मैं, इसको भी हटा दूं, ठीक है, और मैं ऐसा कर दूं तो ये भी ऑन टू है। This is also an onto function. One one नहीं है अब, अब वन वन नहीं है, ये ऑन टू है बस। ऑन टू क्यों सर? सेकंड वाले सेट में हमारे पास वन है जो किसकी इमेज है, ए की, टू है जो किसकी इमेज है, बी और सी की इमेज है, तो ये ऑन टू हो गया। ऑन टू का मतलब है सेकंड सेट में जितने भी एलिमेंट्स है वो किसी ना किसी की इमेज होनी चाहिए। अब अगर ये दोनों इमेज बन गए तो ये वन वन क्यों नहीं है सर? ये वन वन इसलिए नहीं है बेटा क्योंकि जो टू है ना वो दो लोगों की इमेज बन के बैठा है। वन वन कहता है कि एक एलिमेंट की एक इमेज और वो इमेज एक ही की प्री इमेज। समझ रहे हो? एक बंदा एक बंदी, समझ गए ना? इससे ज्यादा अब मैं कुछ नहीं बोलूंगा। तो सर ये मैंने तुम्हारा रिवीजन करा दिया वन वन का और ऑन टू फंक्शन का, ठीक है। अब अपन बात करेंगे one-one Onto. तो सर जी क्लियरली लिखा हुआ है bijective functions connect elements of two set. जो bijective functions होते हैं वो दो सेट के एलिमेंट्स को कनेक्ट करते हैं इन सच अ वे, कुछ इस प्रकार के, गौर से सुनिएगा, in such a way that it's it is both one one and onto function. दोनों होना चाहिए, वन वन भी होना चाहिए, ऑन टू भी होना चाहिए। मतलब ऐसा कनेक्शन दो सेट का ऐसा कनेक्शन, दो सेट के एलिमेंट्स का ऐसा प्यारा कनेक्शन कि वो दोनों सेट मिलकर एक ऑन टू फंक्शन भी दिखा दें और एक one-one function भी दिखा दें, तब उस फंक्शन को हम onto one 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 onto function बोल देंगे। That is called as an, as a bijective function. ठीक है, क्लियर है? यस सर, यस और नो, यस और नो, बिल्कुल सर। चलो आगे देखते हैं, ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज पढ़ा रहा हूं। ठीक है, अभी एग्जाम्पल देखते हैं सर कुछ। ठीक है, इसको इरेज कर दें यार। ठीक है, प्यारा सा एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल देखते हैं सर। ठीक है, ये हो गया सेट वन, ये हो गया सेट टू। ठीक, डन। हाँ भाई, देखना बेटा, यहां पर मैंने आपको, गौर से सुनिएगा, गौर से सुनोगे समझ में आएगा। ठीक है, यहां पर मैंने आपको एक फंक्शन दिया, ठीक है, I am giving you a function. यहां पर मैंने लिखा एक सेट ए है, एक सेट बी है। ठीक है सर, बहुत गौर से सुनिएगा। And the function is, and the function is defined from natural to natural, natural number से नेचुरल नंबर पे डिफाइंड है। एग्जाम्पल दे रहा हूं, मेरे मन में जो एग्जाम्पल आ रहा है मैं वो आपको दे रहा हूं। ठीक है, and the function is defined as f x is equal to let us say बेटा टू एक्स। ठीक है, मैंने आपको एक एग्जाम्पल दे दिया है कि f x is equal to two x. ठीक है, अब यहां पर मैंने आपको कुछ इनपुट्स दिए, कुछ इनपुट्स दिए बेटा। यहां इनपुट दिया मैंने वन टू थ्री फोर। ठीक है सर, डन। यहां इनपुट दिए मैंने आपको two four six, two four six eight ten. अब चेक करते हैं ये बाइजेक्टिव है कि नहीं। बाइजेक्टिव मतलब ये अपना वन वन और ऑन टू दोनों टाइप का फंक्शन है कि नहीं। चलो चेक करते हैं, ठीक है, ध्यान से चेक करेंगे सर। एफ एक्स, ध्यान दीजिएगा जरा, एफ एक्स जो फंक्शन है वो है अपना टू एक्स। ठीक है सर, है ना, नेचुरल नंबर हटा देते हैं, नेचुरल नंबर का नहीं सर, ये जाएगा, ये जाएगा अपना F F A to B. ठीक है, नेचुरल टू नेचुरल नहीं है, ए टू बी लिख दिया। नेचुरल टू नेचुरल लिखते तो फिर यहां बहुत सारे नेचुरल और यहां बहुत सारे नेचुरल नंबर्स लिखने पड़ते। ठीक है सर, अब यहां पर इनपुट मैंने x, क्योंकि ये क्या होता है सर, ये क्या होता है, ये सारे x की वैल्यूज है, ये सारे इनपुट्स हैं, ये सारे इनपुट्स हैं। ठीक है, चलो इनपुट्स ले लेते हैं। ठीक है, तो पहले इनपुट वन ले लेते हैं सर, पहले इनपुट प्यार से बताता हूं आपको, पहले इनपुट वन ले लेते हैं। तो टू वन जा टू, टू इंटू वन, लो भाई लिख देता हूं, टू इंटू वन is to. ठीक है, यानी जो वन है उसकी मैपिंग टू से हो गई, वन प्री इमेज, इसकी इमेज टू हो गई। ठीक है सर, अच्छा एफ टू लिखें अगर हम, एफ टू लिखें सर, अगर एफ टू लिखते हैं तो टू यहां पर, यहां पर टू लिखना पड़ेगा। यहां पर अगर एक्स की जगह आपने टू लिखा तो यहां भी टू टू जा फोर, टू टू जा फोर। ठीक है, डन है सर। यहां थ्री लिखते हैं, एफ थ्री, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, है ना, टू थ्री जा सिक्स। ध्यान से देखो बेटा, तो यहां टू कॉमा फोर, जैसे ही टू डाला हमने फंक्शन में फोर आ गया, फोर आउटपुट आ गया, थ्री डाला सिक्स आ गया, फोर डाला इनपुट में एट आउटपुट आ गया। लो भैया हमने कनेक्ट कर दिए जो हमारे हिसाब से जितने इनपुट दिए थे उनके आउटपुट हमने देख लिए। अब समझते हैं वन वन, क्या ये वन वन है, और अगर है तो क्यों है, और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है। वन वन सेज, वन वन आपका पहले वाले सेट पे फोकस करता है और दूसरे वाले सेट में जो एलिमेंट्स हैं, जो इमेजेस हैं, वो सिंगल इमेज होनी चाहिए, इस बात पे फोकस करता है। ठीक है, वन वन कहता है कि भैया वन की इमेज कौन है, टू है, काट दो, अब टू किसी और की इमेज नहीं हो सकती। ठीक है, टू की इमेज फोर है, हाँ अब फोर किसी और की इमेज नहीं हो सकती। देखो फोर किसी और की इमेज है भी नहीं, फोर सिर्फ टू से कनेक्टेड है। थ्री और सिक्स की शादी हो गई भैया, सिक्स अब किसी और से शादी नहीं कर सकती या कर सकता, तो three is with six, four is with eight, single single चल रहा है, वन वन चल रहा है, one on one, one on one, one on one, one one का नाम ही है। तो सर हर एक इनपुट के लिए एक यूनिक आउटपुट है, एक यूनिक आउटपुट है, एक ऐसा आउटपुट है, एक ऐसी वैल्यू है, एक ऐसी इमेज है जो दूसरे में किसी भी एलिमेंट की इमेज नहीं है। ये वन वन है बेटा, ये वन वन है। अब आप कहोगे सर यहां टेन तो छूट गया, यहां टेन तो छूट गया, हमें उससे मतलब ही नहीं है, हम तो वन वन देख रहे हैं ना। वन वन जब देखा जाता है तो सिर्फ इसको देखा जाता है, क्या वन की इमेज है, हाँ टू है सर, और टू किसी और की इमेज तो नहीं है, नहीं है सर। टू की इमेज फोर है, फोर किसी और की इमेज तो नहीं है, नहीं है सर। थ्री की इमेज सिक्स है, किसी और की इमेज तो नहीं है, नहीं है सर। फोर की इमेज एट है, एट किसी और की इमेज तो नहीं है, नहीं है सर। बस इतना देखा जाता है। तो ये वन वन तो है, ठीक है सर। तो यहां लिख लेते हैं वन वन, वन वन लिख के बेटा अपन ने टिक लगा दिया। अब ऑन टू की बात कर लेते हैं सर, ठीक है। अब ऑन टू है कि नहीं है, तो बेटा क्लियरली देख सकते हो ये ऑन टू नहीं है। क्यों नहीं है सर ऑन टू? ये ऑन टू इसलिए नहीं है बेटा, ये ऑन टू इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे पास ऑन टू में जब हमें चेक करना पड़ता है तो ऑन टू में हम सेकंड वाला सेट देखते हैं, सेकंड वाला, पहला नहीं सेकंड, और सेकंड सेट में हर एलिमेंट की प्री इमेज होनी चाहिए, बस इतना चेक करना पड़ता है। इसकी प्री इमेज है, हाँ वन है, इसकी प्री इमेज टू है, इसकी प्री इमेज थ्री है, ठीक है, इसकी प्री इमेज फोर है, इसकी प्री इमेज है ही नहीं है, टेन का कनेक्शन कहीं है ही नहीं है, ये खाली छूट गया, इसके चक्कर में ये पूरा फंक्शन ऑन टू नहीं है। This is not an onto function. और वन वन और ऑन टू दोनों होना चाहिए था, अगर दोनों हो जाता तब हम इसको क्या कहते, तब हम इसको कहते कि ये बाइजेक्टिव है या one one onto है, तब हम इसको कहते हैं ये बाइजेक्टिव है। इसको बाइजेक्टिव कैसे बनाए, बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं सर। एक काम करो, एक काम करो, देखो यहां फाइव लिख के, यहां फाइव लिख के, अब फाइव का और टेन का आप कनेक्शन करा दो, अब हो गया ये one one onto.
अब ये ऑन टू भी हो गया। अब ये ऑन टू कैसे हो गया सर? ये ऑन टू इसलिए हो गया बेटा, 10 is an image of 5। हर एक एलिमेंट यहां का इसके पीछे वाले एलिमेंट से कनेक्टेड है, तो वन वन भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, तो ये हम कह, हम कह सकते हैं इसको bijective function. बेटा क्या बोल सकते हैं सर? Bijective function. और बाइजेक्टिव मतलब one one onto. I hope आपको इतना क्लियर हो गया होगा। जल्दी से पढ़ लो सो that अपन आगे चल सकें, ठीक है। चलो भाई इतना क्लियर है? यस सर, 110% क्लियर है। Moving on to next, moving on to next. देखो one one onto इतना इंपॉर्टेंट क्यों है सर? उसका रीजन है, बताऊंगा मैं आपको। One one onto बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे देखते हैं। A bijective function is a combination of injective and surjective both. Bijective function is a combination of a function, एक ऐसा फंक्शन जो एक कॉम्बो हो। किसका कॉम्बो हो सर? वन वन हो और ऑन टू भी हो, मतलब सर इंजेक्टिव भी हो और सर्जेक्टिव भी हो। भाई वन वन वाले फंक्शन को इंजेक्टिव भी बोलते हैं, है ना, और ऑन टू वाले फंक्शंस को अपन सर्जेक्टिव भी बोलते हैं। तो one one onto functions are those functions which are injective and surjective both, तभी हम उनको बाइजेक्टिव बोलते हैं। Next please. Bijective function relates element of two set A and B with the domain in set A and the codomain in set B such that every element in A is related to a distinct element in B and every element of set B is the image of some element of set A. ये दोनों मतलब आप इस पॉइंट को पढ़ोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा। इस पॉइंट में उन्होंने one one and onto दोनों के बारे में बता दिया। देखो गौर से सुनना, सेट ए और सेट बी की बात हो रही है, ठीक है, बहुत गौर से सुनना। Bijective function relates the elements of two set A and B with the domain in set. Domain, domain का मतलब आप कह सकते हो इनपुट। सेट ए का input and codomain in set B, set B में जो आउटपुट मिलेगा इस तरह से कनेक्ट करते हैं ये, such that every element in A, first वाले सेट का हर element is related to a distinct element in B, B में अलग अलग एलिमेंट से कनेक्टेड होता है, है ना, रिलेट होता है, ठीक है सर, है ना। And every element of B is the image. अब यहां से एंड के बाद यहां से लेकर यहां तक इन्होंने बता दिया ऑन टू की डेफिनेशन, और बेटा यहां से लेकर यहां तक इन्होंने बता दिया वन वन की डेफिनेशन। तो वन वन और ऑन टू दोनों तरह की डेफिनेशन इन्होंने लिख दी। अपन को डेफिनेशन याद नहीं करनी है यार बच्चा, अपन को बस मीनिंग समझ में आनी चाहिए कि सर वन वन का मतलब क्या है, कैसे वाले functions को वन वन बोलते हैं, कैसे वाले functions को ऑन टू बोलते हैं, और कैसे वाले functions को one one and onto या फिर बाइजेक्टिव बोला जाता है। नेक्स्ट प्लीज, ठीक है sir. A bijective function is both a one one function and onto function, ठीक है sir. A bijective function from function, ये इंपॉर्टेंट है, ये आप मार्क कर लो, मैं इसी की बात कर रहा था।
मैं इसी की बात कर रहा था, गौर से सुन लो बेटा, बहुत गौर से सुन लो। A bijective function from A to B has an inverse function from B to A. आपको एक वीडियो मैं प्रोवाइड करूंगा आगे चल के फ्यूचर में, जिसका टाइटल रहेगा इनवर्स फंक्शन, जिसमें मैं आपको इन्वर्टेबल या इनवर्स फंक्शन समझाऊंगा। और वहां पर मेरे प्यारे बच्चे गौर से सुन लो, ये पॉइंट बहुत काम आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं अभी से आपको हिंट दे दे रहा हूं कि आपको जब मैं इनवर्स फंक्शन समझाऊंगा तो वहां मैं एक लाइन बोलूंगा, क्या वो functions जो बाइजेक्टिव होते हैं, वो functions जो वन वन ऑन टू दोनों होते हैं, उन्हीं के हम इनवर्स फंक्शन निकाल सकते हैं। ऐसे functions जो one one and onto both यानी बाइजेक्टिव होते हैं, उन्हीं के आप इनवर्स फंक्शन निकाल सकते हो। यहां पर भी यही लिखा हुआ है। अब bijective function, बाइजेक्टिव बोले तो सर्जेक्टिव और इंजेक्टिव दोनों, यानी one one and onto दोनों। अब bijective function from set A to B has an inverse function, inverse मतलब उल्टा फंक्शन, आगे चल के मैं समझाऊंगा, अभी आप इतनी लाइन पढ़ लो बस, ठीक है। अगर आपके पास एक bijective function है, you have a bijective function A to B, मेरी बात सुन लो, ए से बी, अगर आपके पास कोई bijective function है, यहां मैं लिख देता हूं बाइजेक्टिव, ठीक है, तो फिर अपन इसके लिए एक इनवर्स फंक्शन ढूंढ सकते हैं, इसके लिए एक इनवर्स फंक्शन ढूंढ सकते हैं, और उस इनवर्स फंक्शन के लिए अपन जी लिख देते हैं, g is a inverse function, और उसके लिए अपन बी टू ए ढूंढ सकते हैं, बी टू ए, ठीक है, ये भी अपना बाइजेक्टिव ही होगा। ये इनवर्स फंक्शन सर समझ में नहीं आ रहा, अभी नहीं आएगा समझ में, बस इतनी सी लाइन याद रख लेना कि एक इनवर्स फंक्शन किस फंक्शन का आ सकता है, ऐसे फंक्शन का आ सकता है इनवर्स फंक्शन जो बाइजेक्टिव होता है, बस इतना याद रख लेना, इससे ज्यादा तुम्हें याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्लियर है दोस्त? यस सर, बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है सर, कोई समस्या नहीं है। चलो इसको इरेज कर देते हैं सर, आगे चलते हैं। ये रहा है कुछ फिगर्स, कुछ डायग्राम समझ लेते हैं सर, ठीक है, ध्यान देंगे सर तो समझ में आएंगी हर एक चीज। A bijective function is a set of elements defined to itself is called a permutation. Here, uh, here every element of set is related to itself. ठीक है, सुनो, आपको bijective function के ये फिगर्स देखो आप, तो सिंपल सी बात है, ये जो ये जो आपको एरो डायग्राम दिखाए ना, इन पे ध्यान दो, सुनते जाना मेरी बात, ठीक है। सर यहां पर इन्होंने क्या किया, प्यारे से दो ओवल्स बनाए, उसमें इन्होंने क्या करा कि ए को कनेक्ट करा दिया वन से, बी को कनेक्ट करा दिया टू से, सी को कनेक्ट करा दिया थ्री से, डी को कनेक्ट करा दिया फोर से, ठीक है। कनेक्टिविटी इन्होंने बना दी कि sir A is connected to one, B is connected to two, C is connected to three and D is connected to four. अब ये जो है ना कनेक्टिविटी, ये one one and onto दोनों शो कर रही है। कैसे कर रही है देखो बताते हैं सर।
वन वन की बात करें तो एक ऑन एक है ना, एक लड़का और एक लड़की भैया ब्याह कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि एक लड़की दो लड़कों से ब्याह कर ले या एक लड़का दो लड़कियों से ब्याह कर ले, ऐसा तो है नहीं है भाई। सिंपल सी बात है, शादी होती है तो शादी आपने ऐसी तो देखी नहीं होगी एक ही मंडप में एक एक दूल्हा हो और दो दुल्हन हो, या दो दूल्हे हो और एक दुल्हन हो, ऐसा कभी पॉसिबल नहीं है। तो वही एग्जाम्पल ले लो दोस्त कि सर यहां पर एक दूल्हा तो उसकी एक दुल्हन, अब ये दुल्हन ना इसकी बन सकती है ना ये दूल्हा इसका दूल्हा बन सकता है, कोई नहीं भैया, एक एक का केस हो रहा है, ठीक है। तो भैया जो बी वाला दूल्हा है उसकी दुल्हन कौन है, टू है। जो सी वाला दूल्हा है उसकी दुल्हन कौन है, थ्री है। जो डी वाला दूल्हा है उसकी दुल्हन कौन है भैया, फोर है। सिंपल साधे, सिंपल सिंपल सी बात भैया, मैं तुम चलो हटो, फिर दूसरा आएगा मैं तुम चलो हटो, पेयर बन जाएंगे, ठीक है, फिर किसी को कोई अलाउड नहीं रहेगा। तो ये कहलाता है भैया one one function. तो यहां one one function की पूरी की पूरी कंडीशन फुलफिल हो गई, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ऑन टू, ठीक है सर, ऑन टू की बात कर लेते हैं। ऑन टू क्या कहता है? ऑन टू कहता है कि सर बी वाले सेट, दूसरे सेट में हर एलिमेंट इमेज होनी चाहिए, ठीक है। इमेज मतलब कनेक्शन होना चाहिए, तीर घलना चाहिए। सर इसका कनेक्शन है क्या, ये इमेज है किसी की? हाँ, ये ए की इमेज है, तीर घल रहा है। ये बी की इमेज है, ये सी की इमेज है, ये डी की इमेज है। तो ये ऑन टू फंक्शन भी हो गया। और अगर कोई function one one and onto दोनों होता है बच्चा, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं bijective function. क्या बोलते हैं? Bijective function या फिर one one onto function. Clear है? तो ये अपना bijective function का एग्जाम्पल है। ये दोनों एग्जाम्पल अब क्यों नहीं है, चलो बताता हूं मैं तुम्हें, ठीक है, ये भी एक्सप्लेन कर देता हूं सर। चलिए सुनिए, यहां देखो, ए, बात समझना, ए ए गया वन से शादी कर ली, ठीक है भैया, ध्यान देना बेटा, ए गया वन से शादी कर ली, बी गया टू से शादी कर ली, सी गया फोर से शादी कर ली, ठीक है, वन वन है बेटा, ये ये वन वन है। अब तुम कहोगे सर दुल्हन थ्री तो छूट गई, अरे छूट गई छूट गई, कोई दिक्कत नहीं है, छूट जान दो। यहां जो भी फर्स्ट वाले एलिमेंट, फर्स्ट वाले सेट में जो एलिमेंट है, क्या उन्होंने अपने लिए दुल्हन चुन ली? हां सर चुन ली। ए भैया ने वन से शादी कर ली, बी ने टू से, सी ने फोर से। तो यहां के सारे एलिमेंट्स ने अपने लिए इमेज बना ली, इमेज ढूंढ ली, और सिंगल सिंगल इमेज ढूंढी। ऐसा नहीं है कि ए के ए की इमेज भी वन है और बी की इमेज भी वन है, ये ये नहीं है। one one function में ये अलाउड नहीं होता सर। ये वन वन तो है, ये अपना कह सकते हैं अपन वन वन तो है, है ना, one one function तो है, पर क्या ऑन टू है? ऑन टू नहीं है सर। ऑन टू क्यों नहीं है ये, चलो बताता हूं सर। ऑन टू इसलिए नहीं है क्योंकि ऑन टू कहता है कि आपके पास सेकंड वाले सेट में, मेरे प्यारे बच्चे, सेकंड वाले सेट में जो भी सेकंड वाले सेट में जो भी एलिमेंट्स दिख रहे हैं ना, ये ये फर्स्ट वाले सेट में कनेक्टेड होने चाहिए, इनकी प्री इमेज होनी चाहिए। तो सर वन की प्री इमेज है ए, टू की प्री इमेज है बी, फोर की प्री इमेज है सी, पर यार इसकी प्री इमेज नहीं है, इस थ्री की प्री इमेज नहीं है। सेकंड सेट में बैठे चार लोगों की प्री इमेज होनी चाहिए, चारों के चारों कनेक्टेड होने चाहिए सेट ए के किसी ना किसी बंदे से या बंदी से या एलिमेंट से। थ्री बेचारा रह गया, ऑन टू की डेफिनेशन यहां फुलफिल नहीं हो पाई। तो ये वन वन तो है पर ऑन टू नहीं है। ठीक है सर, यहां आ जाते हैं। ठीक है, ये वाला देखते हैं सर। इसको देखने से पहले एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। हाँ भैया, तो अब देखते हैं यहां पर अपन सबसे बढ़िया तरीका इसको चेक कर लेते हैं अब, है ना। ये अपना वन वन तो निकला लेकिन बेचारा ऑन टू नहीं निकला। अब ये क्या निकलेगा, ये क्या निकलेगा? देखो हमारे साथ एक भैया बैठे हुए हैं जो हमारी हेल्प करते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग में, उन्होंने बता दिया कि सर ये क्या निकलेगा। उन्होंने तक समझ लिया पढ़ के कि यार मजा आ गया, मुझे तो बहुत खुशी हो गई कि हाँ सर ये कौन सा निकलेगा, है ना। तो चलो भैया देख लेते हैं ये क्या है, ये वन वन है कि नहीं, ऑन टू है कि नहीं। अगर दोनों ही हो गया तो one one onto हो जाएगा। चलो सर देख लेते हैं। तो भैया यहां पर ए का कनेक्शन वन से हो गया, एक के ऊपर एक, वन ऑन वन, ठीक है सर हो गया। बी का कनेक्शन टू से हो गया, सी का कनेक्शन टू से हो गया, डी का कनेक्शन थ्री से हो गया। अगर ऑन टू चेक करोगे तो तुम्हें ऑन टू तो लगेगा, ये ऑन टू तो है। ऑन टू मतलब सेट बी में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो कनेक्टेड होने चाहिए, वो इमेज होनी चाहिए किसी ना किसी की सेट ए में। सर ये किसकी इमेज है, ए की। ये किसकी इमेज है, बी की, और ये सी की भी इमेज है। ये किसकी इमेज है, डी। यानी वन टू थ्री तीनों बंदे, तीनों बंदे कहीं ना कहीं यहां से कनेक्टेड है। ठीक है, तो ऑन टू तो है, वन वन नहीं है। वन वन क्यों नहीं है, वही दूल्हा दुल्हन वाला अपन एग्जाम्पल ले लेते हैं। ठीक है भैया, ये दो दूल्हे हैं, बी और सी, दो दूल्हे हैं, लड़ गए कि इनको तो टू से ही शादी करनी है, बस खेल खत्म हो गया। जहां दो दुल्हों को एक दुल्हन पसंद आ जाए या दो दुल्हन को एक दूल्हा पसंद आ जाए, खेल खत्म हो जाता वहां पे। ठीक है, तो यहां पर दो दूल्हे हैं, बी उसको भी भैया टू से शादी करनी है, सी उसको भी टू से शादी करनी है, दोनों की इमेज टू है, तो ये वन वन नहीं है, वन वन नहीं है, ये ऑन टू है पर वन वन नहीं है। ये बेचारा वन वन था पर ऑन टू नहीं था। इसका देख लेते हैं भाई ये क्या है। अच्छा ये वन वन नहीं है पर ऑन टू है, बाइजेक्टिव नहीं होगा। बाइजेक्टिव बोले तो दोनों जरूरी है, वन वन भी और ऑन टू भी। ठीक है, इसको देख लेते हैं सर। चलो ये क्या है सर, देखो ए वन से कनेक्टेड है, बी टू से कनेक्टेड है, सी थ्री से कनेक्टेड है, डी थ्री से कनेक्टेड है। ठीक है, <clears throat> ओके।
ये वन वन नहीं है क्योंकि दो दूल्हों को एक दुल्हन पसंद आ गई। कौन सर? सी और डी को थ्री पसंद आ गई। सी और डी लड़ गए कि नहीं भैया, हमारी इमेज तो थ्री होगी, हमारी इमेज तो थ्री होगी। अब थ्री बेचारी परेशान कि मैं किसके साथ जाऊं, है ना। तो सी की इमेज भी थ्री, डी की इमेज भी थ्री, तो वन वन वाला कॉन्सेप्ट यहां टूट गया। चलो भैया ऑन टू वाला देख लेते हैं। ऑन टू, ऑन टू कहता है कि हमें सेकंड वाले सेट में सारे एलिमेंट्स, सारे एलिमेंट्स यहां पर कनेक्टेड चाहिए। तो सर वन का कनेक्शन ए के साथ, टू का कनेक्शन बी के साथ, थ्री का कनेक्शन दो के साथ, और फोर यहां कनेक्टेड है ही नहीं, फोर यहां कनेक्टेड ही नहीं है, मतलब फोर का कोई भी यहां प्री इमेज नहीं है। ऑन टू की परिभाषा क्या कहती है कि आपको सेकंड वाले सेट में सारे एलिमेंट्स चेक करने पड़ेंगे। तो यहां इसकी कोई भी प्री इमेज नहीं है, ये ऑन टू नहीं है, ना ही वन वन है, ना ही ऑन टू ना ही वन वन, तो ये सर बाइजेक्टिव तो हो ही नहीं सकता। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो बेटा जल्दी से। चलो भाई अपना ये तो कंप्लीट हो गया, समझ में आ गया कि जो वन वन भी है ऑन टू भी है, उसी को अपन को बाइजेक्टिव कहना है, उसी को हम one one onto बोल देंगे। One one onto वाले functions कैसे होते हैं सर? ऐसे functions होते हैं जिनका इनवर्स भी ढूंढना पॉसिबल है। अभी मैंने आपको पढ़ाया है, ये वाली लाइन थोड़ा सा याद रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस पूरे के पूरे टॉपिक का जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस है ना, वो अपन को ये लाइन बताएगी आगे चल के, कई आगे चल के वीडियोस में। ठीक है, चलिए सर ये भी कंप्लीट हो गया। bijective function की अब प्रॉपर बिल्कुल सटीक डेफिनेशन देख लेते हैं सर। ठीक है, अब function f A to B एक फंक्शन है जो सेट ए से सेट बी पर डिफाइंड है, is said to be bijective function if f is both one one and onto। अगर वो फंक्शन जो f है वो वन वन भी है और ऑन टू भी है, ठीक है, such that it is, such that it is, that it is, जो कि वो कैसा होगा, एवरी एलिमेंट। अब ये वन वन की भी डेफिनेशन बता रहे हैं, ऑन टू की भी डेफिनेशन बता रहे हैं। Such that every element in A, A के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी एक एक इमेज यहां होगी, तो ये हो गया वन वन, है ना। Every element in A has a unique image in B, ये हो गई अपने वन वन की definition. And every element of B, B set की जो जितने भी एलिमेंट्स हैं ये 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 ये, इनका एक एक प्री इमेज होगा, has a pre image in set A. In simple words we can say that function f is bijection, bijection या बाइजेक्टिव, मैं फिर बोल रहा हूं बाइजेक्शन या bijective. If it is both injection या फिर इंजेक्टिव एंड सर्जेक्शन या फिर सर्जेक्टिव। ठीक है, एक फंक्शन को आप इंजेक्शन फंक्शन या इंजेक्टिव, सर्जेक्शन फंक्शन या सर्जेक्टिव दोनों ही पाओ तो उसको बाइजेक्टिव बोल देना या बाइजेक्शन बोल देना। Done sir.
क्लियर है? ठीक है। bijective functions की कंडीशन बहुत गौर से सुनना। There are some conditions that need to be satisfied for a function to be bijection. The bijective functions need to satisfy the following four conditions. <clears throat> अगर एक फंक्शन एफ है और उसको बाइजेक्शन बनना है या bijective function बनना है, that is one one and onto, तो उसको ये चार कंडीशंस को सेटिस्फाई करना बहुत जरूरी है सर। कौन सी चार कंडीशंस देख लेते हैं sir. Condition number one, every element of set A must be paired with an element of set B. देखो भैया, ये जो कंडीशन दी ना, ये तो फंक्शन की ही कंडीशन है। फंक्शन तो पढ़ चुके हो ना, क्या होता है फंक्शन, क्या होता है सर? फंक्शन क्या होता है? फंक्शन होता है सर, गौर से सुनिएगा, इसको अपन सीधा कर लें थोड़ा सा, ठीक है। फंक्शन क्या होता है सर? जैसे यहां पर अपने पास A B C D E है, ठीक है, one two three four five six, यहां पर ये एलिमेंट्स ले लिए। ये है सर अपना सेट ए, ये है अपना सेट ए, ये है अपना सेट बी। अब मैंने इसको डिफाइन कर दिया और मैंने लिख दिया फंक्शन एफ। तो भैया सबसे पहले, सबसे पहले bijective function बनने के लिए उसको फंक्शन भी तो होना चाहिए। फंक्शन क्या होता है बेटा मेरे प्यारे बच्चे? फंक्शन होता है इन सब की इमेज होनी चाहिए, बात खत्म। इन सब की इमेज होनी चाहिए और एक एक इमेज होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि ए ने कहा कि भाई मैं वन से भी शादी करूंगा, ए ने कहा मैं टू से भी शादी करूंगा, ये गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है, मोरालिटी के अगेंस्ट है ये तो, है ना, तो ये गलत बात है सर। तो ए का एक इमेज बनेगा, बी का भी एक इमेज बनेगा, ये इमेज सेम हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, इमेज सेम हो सकता है, ठीक है। ये मैं फंक्शन की बात बता रहा हूं, ना ही वन वन ना ही ऑन टू, मैं सिर्फ फंक्शन की बात बता रहा हूं। ऐसी सी का इमेज थ्री हो गया, डी का इमेज भी थ्री हो गया और ई का इमेज सिक्स हो गया। तो ये एक फंक्शन है, दिस इज अ फंक्शन. क्यों है फंक्शन? क्योंकि सर सबसे पहले हमें फंक्शन चेक करना पड़ता है कि फंक्शन है भी कि नहीं। One one onto, ये तो बात की बात है यार सर, सबकी इमेज होनी चाहिए, सेट ए में जितने भी एलिमेंट्स हैं सबकी इमेज होनी चाहिए, यूनिक इमेज होनी चाहिए। यूनिक का मतलब है जो सेट ए में एलिमेंट है उसकी दो इमेज नहीं होनी चाहिए, एक इमेज होनी चाहिए। तो ये गया, इसकी इमेज क्या हो गई सर, ए कॉमा वन। तो सर ए की इमेज हो गई वन, ए की इमेज क्या हो गई वन, अपन ने लिख दिया यहां पर A comma one. Sir B की इमेज क्या हो गई वन, बी कॉमा वन, कोई दिक्कत नहीं है, हो सकती है, फंक्शन की बात हो रही है अभी, हो सकती है, है ना। सी की इमेज थ्री, डी की इमेज थ्री, सी कॉमा थ्री और अपना डी कॉमा थ्री। ई की इमेज सिक्स हो गई, ई कॉमा सिक्स। तो सर ए की इमेज, बी की इमेज, सी की इमेज, सबकी इमेज है। अब यहां बाई चांस मान के चलो अगर ये नहीं होता, अगर ये नहीं होता तो क्या होता सर? अगर ये ई खाली छूट जाता, अगर मैं कहूं ई है ही नहीं है, ई का कनेक्शन ही नहीं दिया मैंने, चलो मैंने कहा कि बेटा यहां पर ई जो है वो कनेक्टेड ही नहीं है। अब तुम कहते हैं कि सर ई तो बेचारा आप कह सकते हो कि अनाथ हो गया, ई का तो किसी से कनेक्शन नहीं है। सेट ए में अगर कोई खाली छूट गया तो फिर वो फंक्शन नहीं हो, फंक्शन ही नहीं होता। समझ गए? तो पहली चीज इन्होंने ये कहा, every element of set A must be paired with an element of set B. Her element जो सेट ए का है वो एक पद, एक पेयर बनाना पड़ेगा उसको, मात्र एक पेयर, किसके साथ? सेट बी के किसी भी एलिमेंट के साथ। ये हो गया पहला कंडीशन, कंडीशन नंबर वन। ठीक है सर, कंडीशन नंबर टू देखते हैं सर अपन, है ना। अब कंडीशन नंबर टू देख लेते हैं सर। कंडीशन नंबर टू क्या है सर? पढ़ो बेटा condition number two. Condition number two है the element of set A must not be paired with more than one element of set B. Set A का कोई भी एलिमेंट सेट बी से जो पेयर करेगा, सब देखो, जब कंडीशन नंबर वन अपन ने फुलफिल कराई तभी तो कंडीशन नंबर टू पे पहुंचेंगे। तो भैया कंडीशन नंबर टू क्लियरली चीख चीख कर कह रही है कि हर एक एलिमेंट की इमेज होनी चाहिए और सिर्फ एक इमेज होनी चाहिए, सिर्फ एक पेयरिंग होनी चाहिए। मतलब ए की एक पेयरिंग हो गई वन, बी की भी एक पेयरिंग हो गई टू, सी की भी एक पेयरिंग हो गई, डी की भी एक पेयरिंग हो गई और अपना ई की भी एक पेयरिंग हो गई। समझ में आ रही है बात? गौर से सुनो। The elements of set A must not be paired with more than one element. जो सेट ए का एलिमेंट है वो एक एलिमेंट से पेयर होना चाहिए। ई फोर से पेयर है, सी फोर से पेयर है। मैं सेट बी के एलिमेंट की अभी पेयरिंग की बात ही नहीं कर रहा हूं, मैं सेट ए की बात कर रहा हूं। सेट ए से एक तीर निकलना चाहिए, एक तीर, एक एरो निकलना चाहिए बस। सी से एक एरो निकला, डी से एक एरो निकला, ई से एक एरो निकला, एक एक कनेक्शन है। ठीक है sir, next, each element of set B must be paired with an element of set A. आप समझ लो बेटा ईमानदारी से, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से सुनना। सर यहां पर इस वाली लाइन का सीधा सीधा अटैक हो रहा है ऑन टू के ऊपर। काहे के ऊपर हो रहा सर? ऑन टू के ऊपर। ये ऑन टू की लाइन है, ये ऑन टू की लाइन है और ये वन वन की लाइन है। आप कह सकते हो ये वन वन की स्टेटमेंट दी गई है। बताऊं क्या? सुनो, ऑन टू क्या कहता है? ऑन टू कहता है भैया सेट बी में जितने भी एलिमेंट्स हैं सारे के सारे कनेक्टेड होने चाहिए, सारे के सारे इमेज होनी चाहिए। क्या फाइव किसी की इमेज है या नहीं है? तो ये ऑन टू नहीं है, ये ऑन टू नहीं है। जो ये वाला स्टेटमेंट है ना, each element of set B must be paired with an element of set A. Set B के सारे एलिमेंट, जितने भी एलिमेंट है उनका सेट ए में पेयरिंग होनी चाहिए। वन की पेयरिंग है, टू की है, थ्री की है, फोर की है, फाइव की नहीं है सर। फाइव बेचारा यहां पर अनाथ हो गया, और जैसे यहां पर फाइव अनाथ हुआ अपन समझ गए कि यार यहां पर खेल करना पड़ेगा, यहां फाइव को ई से जोड़ दो। लो भैया अब हो गया।
अब हो गया सही सर, वन है कनेक्टेड, टू है कनेक्टेड, थ्री है कनेक्टेड, फोर है कनेक्टेड, फाइव है कनेक्टेड। तो अब जाके ये वाला कंडीशन भी अपन ने फुलफिल करा दिया। ये कंडीशन है एक तरह से आप कह सकते हो फंक्शन की, कि फंक्शन होना चाहिए सबसे पहले, सबसे पहले फंक्शन प्रूव कराना होगा उसको, ठीक है। फिर ये कंडीशन ध्यान देना कि भाई the element of set A must not be paired with more than one element of B. Set A से दो तीर नहीं निकलना चाहिए, सेट ए से एक एलिमेंट से एक तीर निकलना चाहिए, ठीक है। Next, the element of set B must not be paired with more than one element of set A. सीधी सीधी बात बताऊं, one one onto bijective के लिए सुनो, गौर से सुनना भाई, यहां एक बंदा एक एरो छोड़ेगा, यहां एक बंदा या बंदी जो भी है वो एक एरो लेगा या लेगी, खत्म। बस एक, एक मेंबर ने एक एरो छोड़ा तो सामने वाले एक मेंबर ने एक एरो लेना है, बस बात खत्म। ये होता है one one onto, समझ गए। एक एरो छूटेगा तो एक एरो ही लिया जाएगा। यहां से अगर मैं ऐसा बना दूं गलत हो जाएगा, one one onto नहीं रहेगा, फंक्शन भले ही रहे, one one onto नहीं रहेगा। सिंपल है, यस सर बिल्कुल सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरी कंडीशन सर, सेट बी में सारे एलिमेंट्स एरो लेते हुए दिखने चाहिए, रिलेटेड होनी चाहिए, रिलेशन होना चाहिए। सेट बी में सारे एलिमेंट्स के पास एरो आना चाहिए, एरो आना चाहिए, कनेक्शन होना चाहिए, एक एरो आना चाहिए और, ठीक है। और one one onto की तुम्हें एक खासियत बताता हूं, याद रखना हमेशा, इस वाले सेट में और इस वाले सेट में बराबर नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे, बराबर नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे, देख लेना, कई बार देख लेना तुम, ठीक है सर, डन है, क्लियर डन है। चलो next, properties of bijection, bijection या bijective function की प्रॉपर्टीज क्या हैं। Now that we have understood the meaning of bijection, given below are few of the important properties of bijective function which are useful in understanding the concept of bijection better. The domain codomain set of bijective function have equal number of elements. अभी बताया मैंने तुम्हें, अभी बताया, ये जस्ट अभी हाल बताया, पीछे वाली पे, पीछे वाली स्लाइड पे लास्ट में बताया था ना क्या, कि सर दोनों में यहां और यहां, इसको बोलते हैं इनपुट वाला, जिसको हम बोलते हैं डोमेन वाला सेट, इसको बोलते हैं आउटपुट वाला सेट यानी कोडोमेन वाला सेट। सर अगर फंक्शन ये बाइजेक्टिव है, one one onto दोनों है, तो याद रखिएगा, याद रखिएगा बाइजेक्शन या बाइजेक्टिव आप कुछ भी लिख दो, याद रखिएगा अगर यहां वन टू फाइव सेवन, अगर यहां चार एलिमेंट्स हैं तो सर यहां भी चार एलिमेंट्स होंगे। दूसरी बात, दूसरी बात सिंगल सिंगल रिलेशन बनेगा। अगर इसका रिलेशन बन गया बी के साथ तो अब ए से दूसरा लाइन नहीं निकलेगा, बी दूसरा एरो नहीं लेगा, दोनों गए, खत्म हो गए, दोनों खत्म हो गए। अब ना ही बी किसी के साथ जुड़ेगा, एरो लेगा, ना ही वन किसी को एरो देगा, खत्म हो गए, वन और बी खत्म।
ठीक है, ऐसे ही सर फाइव और ए अगर ऐसा आ गया तो बस खत्म, फाइव और ए गए। One One Onto की बात कर रहा हूं। अगर टू के साथ मैंने डी को जोड़ दिया तो टू और डी गया, अब दिखेगा ही नहीं, टू और डी को देखो ही नहीं। इसी के साथ सेवन और सी जुड़ गए, ये हो गया one One Onto, ये हो गया one One Onto. ठीक है, the codomain and range of the bijective functions are same. देखो ऑन टू, देखना गौर से सुनो, ऑन टू फंक्शन की एक खासियत है। अगर आपने ध्यान से Previous Video पढ़ा है तो ऑन टू फंक्शन की एक खासियत है क्या सर? जो कोडोमेन होता है, जो कोडोमेन होता है वो रेंज के बराबर बन जाता है। Codomain becomes equal to range and range becomes equal to codomain. अब कई बच्चों को ये समझ में ही नहीं आ रहा होगा तो मैं बताता हूं, सुनो ध्यान से सुनना। कोडोमेन और रेंज के बारे में बता रहा हूं क्योंकि ये टॉपिक आ गया है तो रिवाइज करा दूं, कई लोगों का उड़ जाता है ना दिमाग से। बताता हूं सुनो, हमारे पास दो सेट है, हमारे पास सर दो सेट है, ठीक है। इजी इजी से सेट लेता हूं मैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है। और हमारे पास ये दूसरा सेट है, ध्यान देना सर, थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, ठीक है, बहुत गौर से सुनना, डन सर। और यहां एक फिफ्टीन भी ले लेते हैं, ठीक है। अब यहां पर मैंने तुम्हें फंक्शन दिया, function is from set A to B, set A से सेट बी की तरफ फंक्शन डिफाइंड है, and function x f x is equal to, let me just write three x. मैंने फंक्शन दे दिया, ये कंडीशन दे दी तुम्हें। अब मैंने कहा भाई फंक्शन यहां से लेकर यहां तक डिफाइन है, this is a function, ठीक है बच्चों। पहली बात, बात नंबर एक, इस सेट ए में कितने एलिमेंट्स हैं? चार हैं सर। इस सेट बी में कितने एलिमेंट्स हैं? पांच। Sir number of elements in set A ये चार हैं, number of elements in set B ये पांच हैं। सर अगर ये दोनों इक्वल नहीं है, अगर number of elements in set A is not equal to number of elements in set B, अगर ये इक्वल नहीं है तो ये बाइजेक्टिव नहीं हो सकता, this can not be bijective. पहली वाली, पहला वाला सेट, क्योंकि पहला वाला ये बता रहा है the domain and codomain, set A में जो एलिमेंट्स हैं उनको डोमेन बोला जाता है, ये डोमेन का सेट है। सेट बी पूरा पूरा कोडोमेन बोला जाता है, पूरा पूरा कोडोमेन बोला जाता है, ठीक है sir. The domain and codomain set of bijective function have equal number of elements. अगर bijective function है तो उस फंक्शन के सेट ए जिसको हम डोमेन बोलते हैं, सेट बी जिसको कोडोमेन बोलते हैं, बराबर बराबर नंबर ऑफ एलिमेंट्स होगा। चार यहां है तो चार वहां होने चाहिए थे, इक्वल नहीं है तो ये हमारा bijective function कभी नहीं हो पाएगा, कभी नहीं हो पाएगा। समझ रहे हो? Yes sir, okay done. अब सुनते जाना मेरी बात।
मैंने इसको वन वन बना दिया, मैंने वन वन बना दिया कि भैया वन का ये है, टू का कनेक्शन नाइन के साथ है, थ्री का कनेक्शन सिक्स के साथ है और फोर का कनेक्शन ट्वेल्व के साथ है। मैंने इसको वन वन बना दिया। This is a one one function, ठीक है, एक एक फंक्शन है कि भैया ये दूल्हा है, ये दुल्हन है, वन की शादी थ्री से हो गई, टू की शादी नाइन, थ्री की शादी सिक्स, फोर की शादी ट्वेल्व। वन वन में यही है कि अगर इसने इसके साथ रिश्ता कर लिया तो ये गए बेटा, अब ये गयो गयो, अब इनको ना देखो, ठीक है, डन सर। सर ये ऑन टू नहीं है क्योंकि यहां पंद्रह छूट गया। ऑन टू कहता है कि पंद्रह सेट बी में हर एलिमेंट यहां पर होना चाहिए लिंक सेट ए से, सेट फर्स्ट से। पंद्रह छूट गया यहां, ये ऑन टू नहीं है, वन वन है पर ऑन टू नहीं है, तो बाइजेक्टिव भी नहीं है, ठीक है सर। अब समझना बहुत गौर से, तो अपन ने क्या करा, अपन ने इसको हटा दिया। अब है क्या ये वन वन? हाँ सर, अब वन वन भी है और ये ऑन टू भी है। अब ऑन टू कैसे बन गया सर ये? सर ये ऑन टू इसलिए बन गया क्योंकि ऑन टू कहता है कि सेट बी में सारे एलिमेंट्स कनेक्टेड होने चाहिए। थ्री है, सिक्स है, नाइन कनेक्टेड है, ट्वेल्व कनेक्टेड है, सारे कनेक्टेड है। अच्छा भैया एक बात बताओ, डोमेन क्या है? What is domain? बच्चा डोमेन बताओ, डोमेन। सर डोमेन क्या होता है? डोमेन होता है permissible inputs, set of permissible inputs. मतलब क्या क्या इनपुट्स आ सकते हैं? वन आ सकता है, टू, थ्री, फोर, सारे इनपुट्स आ सकते हैं। तो वन टू थ्री फोर, ये पूरा का पूरा जो सेट ए होता है ना, उसको हम डोमेन बोल सकते हैं। तो ये सेट ए हो गया डोमेन। कोडोमेन, कोडोमेन का मतलब है पूरा का पूरा सेट बी। आउटपुट कहां से आ सकता है? आउटपुट सेट बी से आ सकता है, तो कोडोमेन हो जाता है पूरा का पूरा सेट बी। कोडोमेन हो गया पूरा का पूरा सेट बी, यानी थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, ठीक है, ये सेट बी हो गया। एक गड़बड़ हो गई मुझसे, थोड़ी सी क्षमा चाहता हूं आपसे। यहां पर टू सिक्स और यहां नाइन, अब ठीक है, क्योंकि अपना फंक्शन थ्री एक्स है ना, अपना फंक्शन ये है ना थ्री एक्स। यहां पर अगर मैंने वन रखा तो थ्री वन जा थ्री, तो वन का थ्री, यहां टू रखा तो थ्री टू जा सिक्स, तो टू का सिक्स, थ्री का नाइन और फोर का ट्वेल्व, ठीक है, ये डन सर। अब सुनना, अगर मैं तुमसे कहूं डोमेन हो गया, कोडोमेन हो गया, रेंज बताओ। अब रेंज क्या होता है? रेंज होता मात्र उन चीजों को लिखो सेट में जो आउटपुट बनके आए हैं। सर वन का आउटपुट थ्री है, थ्री लिख लिया, कॉमा नाइन भी आउटपुट है, सिक्स भी है, ट्वेल्व भी है, ठीक है सर, नाइन भी लिख लिया, सिक्स भी लिख लिया और ट्वेल्व भी लिख लिया और इनको सेट में पैक कर दिया। तो सर ये क्या है? ये ये आप कह सकते हो this is the set of range, ये रेंज का सेट है। अब तुम देखो रेंज का सेट जो है और कोडोमेन का जो सेट है, इस इंजेक्टिव और बाइजेक्टिव, bijective function है, सॉरी one one onto दोनों है ये। तो bijective function में जो कि वन वन और ऑन टू दोनों है, उस कंडीशन में याद रखना सर डोमेन और रेंज दोनों सेम हो जाते हैं। यही यहां पर सेकंड वाला पॉइंट कह रहा है, the codomain, the codomain and range of bijective functions are same. इसका रीजन पता क्या है?
इसका रीजन है कि bijective function एक ऑन टू फंक्शन भी होता और ऑन टू फंक्शन की ही ये खासियत होती है। ऑन टू फंक्शन में कोडोमेन और रेंज सेम हो जाते हैं। ऑन टू फंक्शन में कोडोमेन और रेंज बिल्कुल सेम हो जाते हैं बेटा, इसीलिए हम कह सकते हैं कि सर यहां पर हमारे पास सीधा सीधा बात हो रही है <clears throat> ऑन टू फंक्शन की, है ना। ये ऑन टू फंक्शन की प्रॉपर्टी है, ये ये ऑन टू फंक्शन की क्वालिटी है। bijective function onto भी होता है तो ऑन टू की भी सारी क्वालिटीज उसके अंदर बाइजेक्शन के अंदर होंगी, bijective function के अंदर होंगी। The bijective function has an inverse function, ये मैं आपको प्रीवियस स्लाइड पे बता चुका हूं कि एक bijective function एक ऐसा फंक्शन जो अपना ऑन टू भी है और वन वन भी है, ऐसे ही फंक्शन के इनवर्स फंक्शन निकाले जा सकते हैं। ये बात तुम दिमाग में सेट कर लो, आगे वीडियोस में काम आएगा। Next, the inverse of bijective function is also a bijection. जी हां, ये बताता हूं तुम्हें मैं, सुनो। मान के चलो मैंने लिखा मैंने लिखा बेटा एक फंक्शन f है which is going from a to b, जो कि डिफाइंड है a से b की तरफ, और ये बाइजेक्शन है। सर ये क्या है? बाइजेक्शन है या बाइजेक्टिव है, आप कह सकते हो ये बाइजेक्टिव है, इन ऑन वन वन भी है और ऑन टू भी है, ठीक है सर। अब अगर ये बाइजेक्टिव है सर तो इसका इनवर्स अपन निकाल सकते हैं। इनवर्स फंक्शन सर कैसे निकालेंगे ये आपको बाद में आगे आने वाली वीडियोस में पता चल जाएगा। उसका नाम दे देता हूं मैं जी, फंक्शन जी है। अगर एक फंक्शन एफ है तो उसका अपन ने जी लिख दिया, ठीक है सर। इसको कैसे लिख सकते हैं, ये ए टू बी है सर तो इसको अपन बी टू ए बोलेंगे। और सर खास बात यह है कि ये भी बाइजेक्शन होगा, ये भी बाइजेक्शन या bijective function होगा। बात क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है। इसको ऐसे भी लिख सकते बेटा, जो फंक्शन g है, बहुत ध्यान से सुनिए, जो फंक्शन g है that can be written as f inverse, f inverse, ठीक है। जो g फंक्शन है, और we can also write it like this, जो जी एक्स है वो f इनवर्स एक्स है। ये आपको डिटेल में मैं पढ़ाऊंगा, टेंशन नहीं लो। अभी अपन चल के कंपोजिशन ऑफ फंक्शन पढ़ेंगे, फिर इन्वर्टेबल फंक्शन पढ़ेंगे। तो जो इन्वर्टेबल फंक्शन आएगा ना, उसी की बात मैं कर रहा हूं, वही अपन को समझना है, उसी को हम इनवर्स फंक्शन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है सर। डन है सर, डन है सर, डन है। तो भैया बस ये लास्ट अपनी और थ्योरी वाली स्लाइड है, उसके बाद दो एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे, ठीक है। थ्योरी वाली स्लाइड है ये लास्ट, फिर दो एग्जाम्पल अपन सॉल्व करेंगे। The bijection can not be a constant function. हमने कांस्टेंट फंक्शन आपको बताया है भैया, क्या होता है constant function? Sir constant function ऐसा होता है f x is equal to k, जहां पर k एक कांस्टेंट रियल नंबर होगा। मतलब अगर मैं तुमको एक फंक्शन दे दूं f x is equal to nine, अब मैं तुमसे कह दूं, गौर से सुनना बेटा, अब मैं तुमसे कह दूं कि यार यहां इनपुट में, गौर से सुनिएगा, यहां इनपुट में मैं वन टू थ्री फोर यहां इतने सारे नंबर्स डालना चाहता हूं। आउटपुट में मैंने लिख दिया सेवन एट नाइन टेन ये लिख दिया आउटपुट में, ठीक है, ध्यान देना जरा। यस सर, अपना function A to B defined है, है ना, अपना फंक्शन सेट ए से बी की तरफ डिफाइंड है फॉर एग्जाम्पल। तो सर यहां ए लिख दिया, यहां बी लिख दिया, ठीक है sir, this is a function, ठीक है, ध्यान देना जरा। जी सर, अब तुम्हारा रिवीजन करा रहा हूं मैं कांस्टेंट फंक्शन का, ठीक है। अब मैंने तुम्हें एक कांस्टेंट फंक्शन, मैंने तुम्हें एक ये फंक्शन दिया, ठीक है, जिसके एलएचएस में इनपुट में तो x है पर यार यहां कोई x नहीं है। अब मैं अगर यहां वन लिखूं, ये x है बेटा, these are the values of x, ये इनपुट्स की वैल्यूज है, ठीक है, और ये क्या है sir, these are the values of y, या फिर हम fx भी बोल सकते हैं, fx या फिर हम बोल सकते हैं इसको y, ठीक है। चलो सर देखते हैं। अब यहां पर जैसे ही हमने f x is equal to nine function को उठाया तो f x की जगह जैसे ही हमने वन रखा, यहां x की जगह वन, तो यहां भी x की जगह वन, यहां तो कोई x है ही नहीं है, नाइन आ रहा है सर। मतलब f1 जैसे ही वन इनपुट दिया तो आउटपुट आया सर नाइन, आउटपुट आया नाइन, ठीक है सर। अच्छा, अब f x की जगह टू लिखो, f x की जगह बेटा हम टू लिख लेते हैं, तो यहां टू तो यहां भी टू, यहां तो कोई x है ही नहीं है तो ये भी नाइन आएगा। तो सर टू की वैल्यू भी क्या आई, एफ टू, एफ टू जो है वो भी नाइन आया, एफ थ्री जो है वो भी नाइन आया, एफ फोर जो है वो भी नाइन आया। तो सर बात ऐसी है कि जब भी जब भी किसी फंक्शन में आउटपुट जो दूसरे सेट से आ रहा है, सेट बी से आ रहा है, जो आउटपुट है वो मात्र एक एलिमेंट है, मात्र एक एलिमेंट है भैया, जो आउटपुट आता है उस आउटपुट को हम रेंज बोलते हैं। तो रेंज मात्र एक चीज है, range is only one element. और रेंज क्या आई सर, रेंज हमारे पास आ रही है बार बार, हर बार नाइन। तो समझ जाओ कि हमारा जो जो फंक्शन है वो कांस्टेंट फंक्शन है। कैसा फंक्शन है? कांस्टेंट फंक्शन, जिसमें आप कितने ही इनपुट डाल दो आउटपुट तुम्हें एक ही मिलेगा, आउटपुट तुम्हें एक ही मिलेगा, output is constant, output is fixed. ऐसे अपन फंक्शन को बोलते हैं कांस्टेंट फंक्शन, ठीक है। तो वो ये बोल रहे हैं कि bijection can not be constant. जो बाइजेक्शन है, जो bijective function है, वो कांस्टेंट फंक्शन नहीं हो सकता, ऑब्वियसली नहीं हो सकता, क्योंकि ये हमने को एक फंक्शन बनाया। अब बताओ ये वन, देखो बाइजेक्शन का मतलब क्या होता है तुम्हें पता है सर, बाइजेक्शन का मतलब होता है, बाइजेक्टिव का मतलब होता है अपना वन वन बी, ठीक है, one one B and onto B, one one and onto दोनों। तो यार ये ये एक आपको कांस्टेंट फंक्शन का एग्जांपल दे दिया मैंने। देखो क्या ये वन वन है? नहीं सर, ये वन वन नहीं है, this is not one one. One का देखो नाइन के साथ, टू का देखो नाइन के साथ, दिस का थ्री का नाइन के साथ, फोर का नाइन के साथ, ये तो मैनी वन है। आपको आगे Next Video मिलेगा उसमें मैं मैनी वन भी समझाऊंगा, ठीक है। तो ये वन वन नहीं है, हाँ वन का सेवन होता, टू का एट होता, थ्री का नाइन होता, फोर का टेन होता, तो ये होता वन वन कि भैया एक के लिए एक, एक के लिए एक, एक के लिए एक।
तो ये वन वन नहीं है। अब ये ऑन टू भी नहीं है, क्यों नहीं है ऑन टू? देख लो ना भाई, ऑन टू कहता है कि जितने भी सेट टू में एलिमेंट्स होते हैं सबका इनपुट होना चाहिए। क्या सेवन का कोई इनपुट है? है ही नहीं है। एट भी किसी से कनेक्टेड नहीं है, टेन भी किसी से कनेक्टेड नहीं है। तो ऐसे कांस्टेंट functions जो होते हैं ना, ना ही वो one one function होते हैं, ना ही वो ऑन टू फंक्शन होते हैं। जब वो वन वन भी नहीं है, ऑन टू भी नहीं है, तो वो बाइजेक्टिव कैसे हो जाएंगे बेटा? इसीलिए ये पहली लाइन लिखी हुई है, द बाइजेक्शन और the bijective function can not be a constant function. Clear है? यस सर। आगे देखते हैं, bijective function if represented as a graph is always a straight line. इसका मैं आपको अभी <clears throat> कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, टेंशन नहीं लो, ठीक है। इसको मैं समझाऊंगा अभी, इसको मैं पूरा एग्जाम्पल लेके समझाऊंगा, क्योंकि अभी इसको एग्जाम्पल भी लेना पड़ेगा ना, तो इस लाइन को टेंशन नहीं लो, अभी अपन आगे समझेंगे, अभी खत्म नहीं हो रहा है वीडियो, आधे घंटे का लगभग और है, ठीक है सर। तो bijective function का कभी भी अगर आपने ग्राफ बनाया तो आपको एक सीधी लाइन मिलेगी। Bijective function will always be a straight line. तो इससे एक चीज समझ में आ गई, एक चीज समझ में आ गई सर, ध्यान दीजिएगा। अगर मैं आपको एक फंक्शन दूं f x is equal to x square, तो सर ये तो क्वाड्रेटिक फंक्शन है, एक्स स्क्वायर। तो क्वाड्रेटिक फंक्शन की, ध्यान सुनना, क्वाड्रेटिक फंक्शन का जो ग्राफ बनता है वो क्लास टेंथ में तुमने सीखा होगा, अच्छे से याद होगा कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल या कुछ भी, वो ऐसा ग्राफ बनता है, है ना, इस टाइप का पैराबोलिक ग्राफ बनता है, ऐसा बन जाएगा या ऐसा बन जाएगा या ऐसा बन जाएगा या ऐसा बन जाएगा। ये तो स्ट्रेट लाइन नहीं है। अगर ये स्ट्रेट लाइन नहीं है तो इसका मतलब ये एक बाइजेक्शन फंक्शन नहीं होगा क्या? आगे डिस्कस करेंगे, बढ़िया चीज है, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है, ठीक है, आगे डिस्कस करेंगे। क्या होता है ना, फंक्शन में तुम लोग बच्चे लोग मात्र एक चीज देखते हो, एफ एक्स, बस इतना देखते हो, f x is equal to three x minus two, f x is equal to x square, बस इस पे ध्यान देते हो तुम लोग। जबकि फंक्शन जो है ना तीन चीजों से समझा जाता है। फंक्शन की डेफिनेशन, ये डेफिनेशन है फंक्शन की, दिस इज डेफिनेशन कि डिफाइंड कैसे। फिर फंक्शन के सेट देखने पड़ते हैं, रियल टू रियल है कि एफ, या ऐसा लिखा रहता है ना बेटा, देखो f such that natural to natural, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये कंडीशन ऑफ द फंक्शन होती है कि डोमेन क्या है, कोडोमेन क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भैया। सिर्फ डेफिनेशन से नहीं देख सकते हो आपके भैया फंक्शन की डिफाइन कहां है, डिफाइंड है, function is defined from three x minus two. Function का डोमेन और कोडोमेन क्या है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। फंक्शन सिर्फ एक दो चीजों से नहीं समझ में आता, फंक्शन में बहुत सारी चीजें देखनी पड़ती हैं। फंक्शन को सीखने में बहुत टाइम लग जाता है बेटा, प्रो तो होने में बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है भैया। bijective function जो होगा, जो भी बाइजेक्टिव होगा, मतलब ऐसा फंक्शन जो वन वन और ऑन टू दोनों होता है, उसका ग्राफ अगर बना के देखोगे तो एक स्ट्रेट लाइन निकलेगी, ठीक है, ये भी अभी आपको प्रूव करके दिखाया जाएगा। The bijective function follows a reflexive, symmetric and transitive property. समझ रहे हो? रिफ्लेक्सिव फंक्शन की बात नहीं हो रही अब यहां पर, रिलेशन, अपन ने रिलेशन पढ़ा है ना, रिफ्लेक्सिव रिलेशन, सिमेट्रिक रिलेशन और ट्रांजिटिव रिलेशन।
तो कोई भी bijective function अगर है तो वो एक इक्विवेलेंस रिलेशन होता है, ठीक है। अगर कोई भी एक अब इक्विवेलेंस कहां से आ गया? अरे भाई कोई रिलेशन अगर रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है और ट्रांजिटिव है तो उसको इक्विवेलेंस रिलेशन बोलते थे ना, याद करो। यहां पर रिलेशन को हटा के फंक्शन बोल दो। एक bijective function एक इक्विवेलेंस फंक्शन होता है। इक्विवेलेंस मतलब सर एक bijective function, आप ध्यान दीजिएगा, it can be reflexive, symmetric and transitive, तीनों, वो तीनों ही प्रॉपर्टी शो करता है। Next, the composition of bijection F and G is also a bijective function. Composition, ये लाइन मैंने इसलिए लिख दी बेटा बिकॉज अपन आगे चलेंगे तो अपन को कंपोजिशन ऑफ फंक्शन भी पढ़ना है। ये मैं आपको नेक्स्ट के नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा। फॉग, गॉफ, ये सारी चीजें अपन समझेंगे। ये दिखा ना फॉग, फॉग या गॉफ, ये सारी चीजें अपन समझेंगे, डिटेल में समझेंगे, अलग ही अलग वीडियोस आएंगे। मैं मैं बिल्कुल भी सारे टॉपिक्स को या सारे सब टॉपिक्स को एक ही वीडियो में नहीं समझाता हूं, इसीलिए कि आपको हर एक चीज को डिटेल में समझाने का मुझे भी मौका मिले और आपको भी मौका मिले हर चीज को डिटेल में समझने का। आई होप आपने इतनी चीजें कॉपी कर ली होंगी। अगर इतनी चीजें कॉपी कर ली हैं बेटा तो बहुत अच्छी बात है। अब हम चलते हैं कुछ एग्जाम्पल्स की तरफ, ठीक है। अब हम चलेंगे बेटा कुछ बढ़िया तगड़े वाले एग्जाम्पल्स की तरफ और यहां पर आपसे डिस्कस किया जाएगा एग्जाम्पल। ध्यान दीजिएगा जरा, ध्यान दीजिएगा। आपको एक फंक्शन दिया मैंने, function f x is equal to, ध्यान दीजिएगा बेटा, थ्री एक्स माइनस टू या थ्री एक्स माइनस वन ले लो। चलो अब कंडीशन दी जा रही है आपको। पहली कंडीशन, जो एफ है फंक्शन वो नेचुरल टू नेचुरल है, ठीक है। आपको डोमेन और कोडोमेन दे दिए गए। ऐसी बच्चों भी और भी दूंगा, पहले आप इतना देख लो, ठीक है। ऐसे बच्चों ये एक दे दिया आपको, फर्स्ट वाली कंडीशन दे दी मैंने, ठीक है, दिस इज नंबर वन, ठीक है। नंबर टू, नंबर टू आपको सेकंड कंडीशन दे दी मैंने, रियल टू रियल, ध्यान देना बेटा, ठीक है सर, ठीक है। थर्ड कंडीशन मैंने दे दी बेटा, function is from Z to Z, यानी इंटीजर टू इंटीजर, ठीक है। इसको अपन एक्स स्क्वायर भी ले सकते थे, एक्स क्यूब भी ले सकते थे, अपन समझेंगे, सारी चीजें समझेंगे, ध्यान देना। अभी आपको यहां पर मैं ये वाला पॉइंट भी समझाऊंगा, ये वाला bijective function is represented as a graph, ठीक है। अगर bijective function को आप ग्राफ के तौर पर दिखाना चाहो तो एक स्ट्रेट लाइन ही बनेगी, ये भी आपको मैं समझाऊंगा अभी। तो यहां जाते हैं, सबसे पहले अपन सबसे पहले एक काम करते हैं सर, अब यहां पर पता करना है कि बाइजेक्टिव ये है या नहीं, मतलब या तो ये आएगा या फिर ये आएगा, बाइजेक्टिव, ठीक है। बाइजेक्टिव बोले तो, बाइजेक्टिव बोले तो सर हमें क्या करना पड़ेगा, हम यहां पर एक बनाते हैं क्या, वन वन और ऑन टू, मतलब सर बताता हूं, देखो अपन ने यहां पर दो ब्लॉक्स बना लिए, क्या बना लिए सर, ब्लॉक्स।
यहां पर बढ़िया सुंदर सी राइटिंग में अपन ने दो डिब्बे बना लिए, ठीक है सर, दो डिब्बे बना लिए। अब इन डिब्बों के बारे में क्या कहना सर, देखो ये अगर अगर ये वाली कंडीशन पे ये फंक्शन वन वन निकला तो अपन वन वन पे टिक कर देंगे, ऑन टू निकला तो ऑन टू पे टिक कर देंगे, और अगर वन वन और ऑन टू दोनों आ गया तो ये क्या हो जाएगा, ये बाइजेक्टिव हो जाएगा। चलो चेक करते हैं, ठीक है, चेक करते हैं सर। नेचुरल टू नेचुरल, सबसे पहले तो ये देखो, ठीक है सर, मतलब जो फंक्शन है it is from a set that is of natural number to a set that is of natural number. मतलब कि मतलब कि मतलब कि सर जो इनपुट जाएगा वो भी नेचुरल, जो आउटपुट आएगा वो भी नेचुरल। मतलब कि सर यहां जो x होगा, जो इनपुट होगा, बेसिकली यहां लिखते हैं अपन इनपुट, ठीक है, इनपुट जो जाएगा वो बिलोंग करेगा अपना नेचुरल नंबर से, यहां से जो आउटपुट आएगा सर वो बिलोंग करेगा नेचुरल नंबर से, ठीक है sir, output belongs to natural number n। Clear है? बिल्कुल सर, क्लियर कट समझ में आ रही है बात, ठीक है। अच्छा इनपुट क्या होता सर? सर इनपुट x होता, और बहुत सारे इनपुट्स हो तो x1, x2, x3, x4 ये होते हैं, ठीक है सर। तो यहां पर अपन को समझ में आ गया जो x1, x2 दो इनपुट्स लेते हैं अपन, वो बिलोंग करेंगे अपने नेचुरल नंबर से, ठीक है। आउटपुट क्या होता है सर? सर आउटपुट होता है y। अच्छा y होता है आउटपुट, और y क्या होता है? जैसे अपना fx is equal to three x minus one, ये अपना फंक्शन दिया गया है, ठीक है। अब मुझे पता है बच्चों, आपको भी पता है, मैंने बता दिया आपको कि ये fx जो होता है इसी को अपन y लिख सकते हैं सर, इसी को अपन y लिख सकते हैं थ्री एक्स माइनस वन, और यही आउटपुट होता है, ये या ये, ये दोनों आउटपुट होते हैं, ठीक है सर। तो आउटपुट में अपन ने क्या लिखा कि सर आउटपुट जो है वो y होता है, और y is actually nothing but fx, है ना। तो यहां पर अगर मैं x की जगह x1 input लिया हूं तो आउटपुट क्या होगा? आउटपुट होगा fx1, है ना। अगर मैं x की जगह इनपुट x2 लिया हूं तो यहां आउटपुट होगा fx2। ये दोनों क्या होंगे सर? ये बिलोंग करेंगे अपने नेचुरल नंबर से, यानी ये भी नेचुरल नंबर होने चाहिए, बस ये याद रखना, ठीक है सर, याद है। आगे बढ़ते हैं सर। अब बात ऐसी है कि सबसे पहले अपन वन वन चेक कर लेते हैं, और वन वन चेक करने की प्रक्रिया आपको पता है, ठीक है। वन वन चेक करते हैं सर, क्या यहां पर हेडिंग लिखते हैं वन वन, ठीक है सर, डन। तो सर वन वन के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, दो इनपुट ले लेते हैं x1 और x2। Late दो input, that is natural number, let x1 and x2 belongs to natural number, ठीक है, ये दो इनपुट ले लिए। और फिर हम लेट करते हैं इन इनपुट से बनने वाले जो आउटपुट्स होते हैं, जो इमेज होते हैं, वो इक्वल हैं, हम ये लेट करते हैं, है ना। और लेट कर लेते हैं, लेट एफ एक्स वन जो एक्स वन से इमेज बनेगी आउटपुट आएगा, और एफ एक्स टू जो एक्स टू से इमेज बनेगी जो आउटपुट आएगा वो इक्वल है। ये हमने सर कर लिया लेट। अब एक बात बताओ, एफ एक्स वन क्या होगा सर? अगर मैं इसकी जगह एक्स वन लिखूंगा तो मुझे यहां भी वन लिखना पड़ेगा, बिल्कुल सही बात है। तो एफ एक्स वन होगा three x one minus one, three x one minus one, ठीक है सर, इक्वल।
Equal f x two, अगर मैं यहां टू लिख दूंगा तो बेटा यहां भी टू लिखना पड़ेगा। F x two, f x two is three x two minus one, three x two minus one. तो सर ये हमने लिख दिया भाई, ठीक है बॉस, ये सर बिल्कुल परफेक्टली लिख दिया। अब sir minus one minus one दोनों तरफ से उड़ा दो, माइनस वन माइनस वन गया, ये आया three x one is equal to three x two. Sir three से थ्री उड़ा दो मल्टीप्लाई में, क्या आया sir x one is equal to x two. और सर जैसे ही इमेज इक्वल लेने पर, आउटपुट्स इक्वल लेने पर एलिमेंट्स भी इक्वल आ जाएं या इनपुट्स भी इक्वल आ जाएं, समझ जाना ये one one function है। लास्ट में क्या लिख देंगे, therefore f is one one. क्या है sir, f is one one. तो सर ये वाला जो कंडीशन दे रखी है, ये जो हमें डेफिनेशन दे रखी है फंक्शन की, वो नेचुरल टू नेचुरल में हमें समझ में आ गया सर कि यार ये नेचुरल टू नेचुरल में तो वन वन है, वन वन तो है सर। अब ऑन टू देख लेते हैं, ऑन टू कैसे पता करते हैं, इसको कॉपी कर लो फिर मैं ऑन टू बताता हूं, ठीक है। चलो ऑन टू देख लेते हैं सर, दूसरे कलर से देख लेते हैं, यहां देख लेते हैं सर ऑन टू कैसे पता करते। अरे ये तो और आसान है यार, ये तो और आसान है। कैसे सर, देखो बताता हूं सर। ऑन टू में सबसे पहले तुम्हें जो फंक्शन दिया एफ एक्स करके, उसकी जगह बस वाई लिख लो। सबसे पहले अपन को लेट करना है, लेट एफ एक्स जो है मैं उसकी जगह इक्वल टू वाई लिख रहा हूं, तो एफ एक्स नहीं आएगा, अब आएगा y is equal to three x minus one, ठीक है। तो y is equal to three x minus one sir, clear है? हाँ सर क्लियर है। अब यहां दूसरा स्टेप होता है कि x के इक्वल बनाओ भैया इसको, वन इधर आएगा तो y plus one is equal to three x, और x के इक्वल बनाने तो थ्री इधर आएगा, तो sir x is equal to, x is equal to कितना आएगा दोस्त, x is equal to y plus one upon three, y plus one upon three. Sir ये बनी x के बिहाफ में, x के इक्वल में समथिंग, तो ये x के इक्वल में बन गई। अब बात नंबर एक, हम ऑन टू में क्या चेक करते हैं, हम ऑन टू में y की वैल्यूज रख के चेक करते हैं, ध्यान देना। और y की वैल्यू क्या है भैया, y की वैल्यू नेचुरल नंबर है, मतलब बेटा अपन कहां से रखना शुरू करेंगे, वन से। तो बेटा y की वैल्यू नेचुरल नंबर है, हम यहां पर y की वैल्यू वन से रखना शुरू करेंगे, y is equal to one, ठीक है। फिर y is equal to one रखो, चलो क्यों, क्योंकि y जो है वो एक नेचुरल नंबर, वो एक आउटपुट है, y एक आउटपुट है, आउटपुट का मतलब output is also from natural. तो सर जैसे हमने y one रखी तो x is equal to बेटा one plus one two, two upon three आया। अब x जो है वो टू अपॉन थ्री आ रहा है, गौर से सुनना, y मतलब दूसरे सेट का बंदा, दूसरे सेट का मेंबर जो कि नेचुरल नंबर है रख लिया। अब उसका प्री इमेज क्या आया, उसके लिए इनपुट क्या आया, उसके लिए x क्या आया, उसके लिए x आया टू अपॉन थ्री। क्या x input two upon three आ सकता है? सर जो x है, जो इनपुट है वो तो नेचुरल नंबर है, पर ये तो नेचुरल है ही नहीं है, तो अपन यहां लिखेंगे does not belongs to natural number, मतलब ये ऑन टू नहीं है।
Onto नहीं है। अब इसमें क्या लिख सकते हैं अपन डिटेल में, मैं बता रहा हूं आपको। अपन डिटेल में लिख सकते हैं for y is equal to 1 which is a natural number, we got its pre-image, we get its pre-image as 2 upon 3, and 2 upon 3 is an input, and input cannot be non-natural. Input तो नेचुरल नंबर होना चाहिए, इनपुट तो नेचुरल नंबर होना चाहिए। तो actually y is equal to 1 के लिए हमारे पास पहले वाले सेट में, यानी n वाले सेट में, जो डोमेन वाला सेट है उसमें कोई वैल्यू है ही नहीं है। मतलब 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 ये पहला सेट, ये दूसरा सेट, यहां से y निकलेंगे, यहां से कौन निकलेगा, y निकलेंगे, यहां से कौन निकलेगा, यहां से x निकलेंगे, ठीक है सर, है ना। ये भी अपना हो गया नेचुरल नंबर, ये भी अपना नेचुरल नंबर, ये इन्होंने फंक्शन बना के दे दिया कि सर this is function, ठीक है। अब यहां पर y में मैंने क्या किया बेटा, यहां y में मैंने नेचुरल नंबर 1 ले लिया और 1 के लिए जो प्री इमेज आ रही है, x आ रहा है, वो टू अपॉन थ्री आ रहा है। यार टू अपॉन थ्री इस नेचुरल नंबर के सेट में आ ही नहीं सकता, क्योंकि नेचुरल नंबर का सेट है ना, 1 2 3 4 5 6 7 8, यही तो होंगे, ये तो रैशनल है भाई। तो टू अपॉन थ्री बिलोंग ही नहीं कर रहा है एन से, टू अपॉन थ्री बिलोंग ही नहीं कर रहा है एन से, नेचुरल नंबर से, मतलब टू अपॉन थ्री पहले वाले सेट में होगा ही नहीं। और जब वो नहीं होगा तो ये क्या है, ये वन वन तो है पर ऑन टू नहीं है, तो ऑन टू के आगे क्रॉस। और अगर ये वन वन और ऑन टू दोनों नहीं है तो ये बाइजेक्टिव भी नहीं है। आप लिखोगे therefore it is not onto, और अगर ये ऑन टू नहीं है और ये वन वन है खाली तो ये बाइजेक्टिव भी नहीं है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि पहला वाला पार्ट अपन ने कैसे किया, ठीक है। So we will write the last line that it is neither, it is not onto, due to which it is not, it is not bijective. बात समझ में आ गई? Yes sir, so it is not bijective. आगे चलते हैं सर, अब सेकंड वाला पार्ट देख लेते हैं, रियल टू रियल, ठीक है सर। अब जरा और मजा आएगा, <clears throat> रियल टू रियल देख लेते हैं सर। चलो मूविंग ऑन, ये रियल टू रियल क्या है सर बताता हूं, सुनते जाना, पूरा वही रहेगा, पूरा वही। इस बार देखना बस थोड़े से चेंजेस हो जाएंगे, पर मैं दोबारा ही करूंगा क्योंकि यहां पर गड़बड़ा जाएगा नहीं तो सारी चीजें, ठीक है। इसको हटा ही देता हूं, थोड़ा सा आलस गलती करवा देगा नहीं तो, ठीक है सर। अच्छा सर, हमारा फंक्शन अब इस बार क्या है, फंक्शन रियल टू रियल है, रियल नंबर से रियल नंबर तक, ठीक है। Now the function goes from real R to R, ठीक है, R to R, done sir. अच्छा ये आर क्या है, ये इनपुट है, ये डोमेन है, है ना, आप कह सकते हो ये इनपुट है, इनपुट मतलब डोमेन वाला सेट, ठीक है। तो आप कह सकते हो ये डोमेन है। और बेटा डोमेन में अपन, अपन देखो डोमेन वोमेन तो ये सब टेक्निकल वर्ड है, अपन इनपुट लिख लेते हैं यार, अपन तो बढ़िया अपनी रॉ लैंग्वेज, गमट्टों वाली लैंग्वेज का यूज करेंगे अपन तो, ठीक है। तो अपन ने लिखा सर ये इनपुट है और इनपुट इज एक्चुअली एक्स, है ना, बहुत सारे इनपुट है तो x one, x two, x three, x four ये सब हो जाएंगे, ठीक है सर। तो यहां से एक चीज समझ में आया, जो एक्स वन है, जो एक्स टू है, ये सारे इनपुट बिलोंग करते हैं किसको, रियल नंबर को।
है ना, रियल नंबर को बिलोंग करते हैं, ठीक है सर। ऐसे ही बच्चों जब मैंने आउटपुट की बात करी तो आउटपुट भी सर यही आया, आउटपुट होता है कोडोमेन, आउटपुट का सेट होता है कोडोमेन, ठीक है सर। तो ये कोडोमेन का सेट आ गया। अब जो कोडोमेन है सर, ध्यान देना बेटा, अब जो कोडोमेन है इसमें आउटपुट की जब हम बात करेंगे तो आउटपुट किसको कहते हैं? आउटपुट बेटा एफ एक्स को कहते हैं। आउटपुट किसको कहते हैं? Output is nothing but Y, Y या एफ एक्स आप कुछ भी कह सकते हो। तो y या एफ एक्स ये आउटपुट होता है। मैं यहां लिख देता हूं बेटा, क्लियर लिखना जरूरी है। जो y है यही अपना एफ एक्स है, है ना, और ये भी बिलोंग करेगा अपना रियल नंबर से। सर इसका क्या मतलब है? इसका मतलब अगर मैं x1 input रखा हूं तो आउटपुट fx नहीं होगा, fx1 होगा। तो output will be fx1, ठीक है सर। सर ये किसको बिलोंग करेगा? रियल नंबर को। अगर मैंने इनपुट x2 रखा होगा तो आउटपुट fx2 कहलाएगा, fx2 कहलाएगा आउटपुट, जो कि ये भी रियल नंबर होगा। करेक्ट है सर, इतनी बात समझ में आ गई। ये होता है क्वेश्चन का बेसिक, क्वेश्चन का बेसिक समझाना तो मैंने समझा दिया। अब बात करते हैं सर अपन फंक्शन fx की, जो कि है थ्री एक्स माइनस वन, ठीक है सर। अब अपन सबसे पहले क्या चलेंगे सर? सबसे पहले चलेंगे वन वन। तो ये वन वन तो ये हो जाएगा, देखो वन वन कैसे होगा, ध्यान देना जरा। वन वन कराने के लिए आपको पता ही है कि सर हम दो इनपुट्स लेते हैं, लेट करते हैं टू इनपुट्स। तो हम सबसे पहले लाइन लिखेंगे let x one and x two are the two inputs, और ये दोनों क्या है, इनपुट्स कहां से आ रहा, इनपुट पहले सेट से आता है यानी रियल नंबर से। तो दो इनपुट हैं सर, हमने बिलोंग करा दिए कि दे आर रियल नंबर, ठीक है। अब दो इनपुट हैं और हमने इन्हीं से बनने वाले इमेज को लेट कर लिया कि वो इक्वल है। अगर इन इनपुट से बनने वाले आउटपुट जिनको हम इमेज बोल रहे हैं वो अगर इक्वल हमने अपनी मर्जी से रख लिया तो इनपुट भी इक्वल आना चाहिए, तब वन वन होंगे, ठीक है सर। तो let f x one input x one is equal to f x two input x two, दोनों इक्वल हैं, और जब ये दोनों इक्वल हैं तो इनके नीचे इनकी वैल्यूज भी रखना बनता है। तो सर इनकी वैल्यूज रखते हैं अपन, ठीक है, डन सर। चलो एफ एक्स वन, इसमें एक्स वन रखेंगे तो इसमें एक्स वन, तो इसमें x one, three x one minus one, three x one minus one equal three x two minus one, three x two minus one, काटा पीटी करेंगे आराम से हमें मिल जाएगा, इससे ये कटा, three x one is equal to three x two, ठीक है सर, थ्री से थ्री कट गया, ठीक है, x one is equal to x two, ये हो गया सर अपना। और मैंने क्या बोला कि x1 से बनी हुई इमेज या आउटपुट fx1, x2 से बनी इमेज या आउटपुट fx2। अगर आउटपुट्स या इमेजेस इक्वल हमने रख दी अपने मन से और सॉल्व कराने पे एलिमेंट्स या इनपुट्स भी इक्वल आ जाए तो ये वन वन हो जाता है। तो लास्ट में अपन क्या लिखेंगे, देयरफॉर f is one one.
F is one one. तो भैया वन वन पे यहां हम लगा देंगे बढ़िया सा क्यूट सा सुंदर सा टिक। सर ये वन वन हो गया। अब ऑन टू देख लेते हैं। ऑन टू के लिए यहां साइड में, अब ये ऑन टू भी निकलेगा, ये इस बार ऑन टू भी आएगा, मैं बताता हूं कैसे। देखो वन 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 हो गया, लाओ let us work upon onto. ध्यान देना बेटा, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ठीक है sir. Second onto function, sir onto कैसे करेंगे, देखो ऑन टू का स्टेप नंबर वन होता है कि आपको सबसे पहले लेट करना है, let f x is equal to y, है ना। सबसे पहला स्टेप होता है let f x is equal to y. तो यहां पर एफ एक्स है वाई लिख लो बस पूरा, y is equal to three x minus one, y is equal to three x minus one. Sir x के इक्वल में इक्वेशन बनाओ, वन इधर आएगा तो x is equal to sir y minus one upon three, y minus one upon three, ठीक है। ये बन गई x के रिस्पेक्ट में हमारे पास एक बढ़िया सी इक्वेशन, ठीक है, x के हिसाब से बन गई सर, y के हिसाब से नहीं, x के हिसाब से। ऑन टू चेक करने के लिए y की वैल्यूज रख के चेक की जाती हैं। Y अपना क्या है, y अपना रियल नंबर है। रियल नंबर मतलब पॉजिटिव हो सकता है, y negative हो सकता है, रैशनल हो सकता है, इरेशनल हो सकता है, जीरो हो सकता है। y can anything, any real number, ठीक है। तो अपन ने यहां लिखना है, ध्यान से सुनना बेटा, <clears throat> अपन को यहां लिखना है y belongs to R, y जो है वो r को बिलोंग कर रहा है, तो y could be बेटा प्लस का वन, प्लस का टू, डॉट डॉट डॉट, ठीक है sir. Y could be zero, ठीक है, y could be minus one, minus two, dot dot dot, ठीक है सर। Y could be अपना रेशनल नंबर यानी कि थ्री अपॉन टू, यानी कि minus one upon three, dot dot dot. Y can be अपना इरेशनल नंबर यानी कि under root two comma under root three dot dot dot, ये लिख दिया। Y can be natural number, y can be whole number, y can be integer, y can be rational, y can be irrational, मतलब y तो भैया रियल नंबर है, बिल्कुल है बॉस, ठीक है। अब हमें सारे के सारे की वैल्यू रख के दिखानी नहीं है, नहीं तो फिर हम तो बाबा हो जाएंगे, कंगाल हो जाएंगे, बहुत टाइम लगेगा, ठीक है सर। तो यहां क्या करेंगे, यहां अपन एक काम करते हैं, यहां अपन थोड़ी सी चीटिंग कर लेते हैं। इसको मैं इरेज कर रहा हूं, वन वन तो आ गया, ये मैं इरेज कर रहा हूं इसको, ठीक है। इसको सर अब आप इरेज कर दीजिए, ठीक है, ध्यान देना जरा, ठीक है सर। अपने पास सबसे पहले y की जगह वन नेचुरल चेक करते हैं, ठीक है, नेचुरल चेक करते हैं, ठीक है। चलो अपन लिखते हैं y को नेचुरल नंबर में चेक करते हैं, y is natural number, ठीक है। तो x is equal to बेटा y की जगह one minus one, one minus one upon three, Zero upon three zero. अच्छा, x की वैल्यू जीरो आई, x की वैल्यू जो एक्चुअली x जो है इनपुट है, इनपुट उसकी वैल्यू रियल नंबर आनी चाहिए। क्या x की वैल्यू रियल नंबर है? हाँ सर, जीरो तो एक रियल नंबर है। अच्छा चलो x की वैल्यू वन रख ली, सॉरी y की वैल्यू वन रख ली, नेचुरल रख ली। अब y की वैल्यू टू रख के देखो, two minus one, two minus one upon three, two minus one is one, one upon three. Sir अब x की वैल्यू वन अपॉन थ्री आई, क्या ये रैशनल है? हाँ सर रैशनल है। X की वैल्यू रैशनल आई, x की वैल्यू जो इनपुट है वो रियल नंबर आनी चाहिए। भैया रैशनल भी तो रियल होता है, हाँ सर होता है, तो ये रियल नंबर है, this is a real number. इससे समझ में आया कि y की जगह यानी सेकंड सेट में y जो बैठा हुआ है, कोई भी नेचुरल नंबर हो उसका इनपुट आ जाएगा, उसके लिए पहले वाले सेट में कोई ना कोई बैठा है, क्योंकि x हर बार रियल नंबर आ रहा है। ठीक है सर, y n हो गया। अब सर इस बार अपन y को होल नंबर चेक करते हैं। होल बोले तो y is equal to zero check करना पड़ेगा। ठीक है सर, तो इस बार y is equal to zero करते हैं। ठीक है, वन टू और डॉट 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 लिख लेते हैं इस बार। ठीक है, और यहां लिख लेते हैं सर अपन आ, क्या लिख लें भाई, यहां लिख लेते हैं जीरो के y is equal to zero one two dot dot dot. ठीक है, डन सर, ध्यान देना जरा जी सर। तो यहां x is equal to zero minus one, that is minus one upon three. Sir ये क्या आई x की वैल्यू? X की वैल्यू y जब जीरो रखा, y जब एक होल नंबर रख दिया, y zero रख दिया, तब x की वैल्यू वन अपॉन थ्री आई माइनस की। क्या ये रियल नंबर है? बिल्कुल है, रैशनल नंबर भी एक रियल नंबर होता है, ये भी आई। ऐसे जब हमने नेचुरल चेक कर ली, हमने होल नंबर चेक कर ली, अब हम क्या चेक करेंगे? अब हम चेक करेंगे सर इंटीजर। तो अब अपन लिखते हैं y, यहां पर लिख देते हैं वन, यहां लिख देते हैं अपना टू, यहां लिख देते हैं बेटा अपना थ्री, कि y is equal to इस बार z, जो y है वो इंटीजर है, यानी z y की जगह इस बार अपन यूज करते हैं माइनस टू, माइनस वन, है ना, बहुत सारे इंटीजर्स अपन चेक करते हैं। ठीक है सर, करो दोस्त। तो x is equal to y minus one upon three, x is equal to y minus one upon three, y minus one upon three. तो y की जगह सर हम इस बार टू लिखते हैं, माइनस टू लिखते हैं, minus two minus one minus three upon three, तो ये आ जाएगा माइनस का वन। सर y जो x जो है वो माइनस वन आया, क्या ये एक रियल नंबर है? बिल्कुल है, माइनस वन एक इंटीजर होता है, इंटीजर एक रियल नंबर है। मतलब पहले वाले सेट में x की वैल्यू जो माइनस वन आ रही है किसके लिए? माइनस टू के लिए। Y में माइनस टू है तो माइनस टू के लिए यहां पहले वाले सेट में एक माइनस वन बैठा हुआ है, रियल नंबर आ रही, तो यार ये तो सही है, थ्री हो गया। ऐसी सारे इंटीजर्स में रियल नंबर ही आएगी। ऐसी फोर अब अपन रैशनल ले लेते हैं कि y is equal to rational बेटा q होता है, है ना, y belongs to q कर देते हैं, y belongs to q, ये भी बिलोंग्स कर दो, X belongs y belongs, जल्दी से बिलोंग्स कर दो, है ना, इक्वल टू नहीं करेंगे, बिलोंग्स लुक्स बेटर सर, ये बिलोंग्स कर दिया, ठीक है, डन सर। चलो आगे देखते हैं। अब अब आपको पता होना चाहिए कि सर यहां पर क्यू क्या है, तो y की वैल्यू आप कोई भी रैशनल रख दो, वन अपॉन टू रख दो ये रैशनल है, थ्री अपॉन फोर रख दो ये रैशनल है, माइनस वन अपॉन सिक्स रख दो ये रैशनल है, सारे रैशनल वैल्यूज हैं, कोई भी वैल्यू रख दो आप किसकी जगह, इसमें y की जगह, इसमें, है ना। तो चलो सॉल्व करते हैं, वन अपॉन टू के लिए सॉल्व कर लेते हैं। तो sir x is equal to y minus one upon three, y की जगह मुझको लिखना है पहला rational number one upon two, ऐसे ले लिया मैंने अपने मन से, आप भी ले सकते हो no doubt. One upon two minus one upon one upon three, ठीक है sir, minus one upon two minus one upon six. Sir ये माइनस का वन अपॉन सिक्स आया कब, जब हमने y की वैल्यू वन अपॉन टू ली, तो ये माइनस वन अपॉन सिक्स आया, और माइनस वन अपॉन सिक्स एक रैशनल नंबर है जो कि x में अवेलेबल होगा, इनपुट x है, डोमेन रियल नंबर है, रियल नंबर में आता है, कौन आता है, वन अपॉन सिक्स। ऐसी बच्चों एक इरेशनल और बचा, इरेशनल को भी दिखा देना, ये ऑन टू निकलेगा। हर एक y की वैल्यू जो सेकंड सेट में है, जो सेकंड सेट में y है, आउटपुट है, हर एक आउटपुट, हर एक y की वैल्यू हमें ध्यान दीजिएगा एक रियल वैल्यू मिलेगी जो कि सेट फर्स्ट में होगी। अगर आप y one ले रहे हो तो आपको x जो मिलेगा वो पक्का फर्स्ट वाले सेट में कुछ ना कुछ होगा। आप अगर y को माइनस टू ले रहे हो तो आपको माइनस टू, जैसे ही आपने यहां पर माइनस टू लिया, minus two minus one minus three minus three upon three minus का वन, तो आपको रियल नंबर x वाले पहले सेट में माइनस वन मिल जाएगा। आप उसको जोड़ दोगे, आप उसको एरो से जोड़ दोगे, रिलेट कर दोगे, तो इसका मतलब ये एक ऑन टू भी हो गया। और अगर ये एक ऑन टू भी हो गया तो इसका मतलब ये वाला क्या, ये इस कंडीशन में एक bijective function भी प्रूफ हो गया सर। कौन सा फंक्शन प्रूव हो गया बेटा, bijective function भी ये प्रूव हो गया। आगे चलते हैं दोस्त, कोई समस्या नहीं है। ये वाला बेटा तो अपने होमवर्क में ले लो, ये तुम करोगे खुद, ठीक है। This you will do it by your own, ये आप खुद करिए, बहुत आंसर इजी है। ये वन वन तो निकलेगा पर ऑन टू नहीं निकलेगा, ठीक है, ये वन वन निकल जाएगा बेटा पर ऑन टू नहीं निकलेगा। ऑन टू नहीं निकलेगा तो ये बाइजेक्टिव भी नहीं होगा, one one onto नहीं होगा। तो इसको तुम होमवर्क में करना खुद से। क्लियर है? यस सर, I hope बढ़िया तरीके से तुमको ये सारी चीजें समझ में आई होंगी। अगर समझ में आया है one one onto का सारा कॉन्सेप्ट तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, कमेंट करना, सब कुछ बताना कैसा लगा सेशन, कैसा लगा पढ़ाना। अच्छा लगा हो तो अपने दोस्त को जरूर बताना कि भैया उनको भी Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर है आना और अपने पढ़ाई को बहुत ऊपर तक है ले जाना, जीशान सर के साथ ओनली ऑन Magnet Brains, ठीक है। चलो भाई, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है 100% free of cost education and all the videos are free of cost on our YouTube channel, हमारे वेबसाइट और हमारे एप्लीकेशन पर।
Every video is rich in quality, आपको सारे वीडियोस क्वालिटी रिच कंटेंट से भरे हुए मिलेंगे और सारे डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस होते हैं like MCQs, MIQs, case based questions, NCERT questions, explanation of concepts, explanation of sub concepts, सारे चैप्टर्स आपको कवर अप कराए जाएंगे, सारी एक्सरसाइजेस, सारे क्वेश्चन, सारे एग्जाम्पल, हर एक चीज डिटेल से डिटेल में आपको पढ़ाई जाती है only on Magnet Brains YouTube channel. हमारे सारे वीडियोस प्रॉपरली अरेंज होते हैं, पूरा कोर्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कराया जाता है। पूरा कोर्स मतलब के ट्वेल्व का पूरा कोर्स, के ट्वेल्व किंडरगार्टन से class 12 तक, इंग्लिश मीडियम, cbse बोर्ड, सारा कुछ पढ़ना है, आ जाओ Magnet Brains पर, ठीक है। इसी के साथ हिंदी मीडियम वालों बच्चों के लिए भी बता देना चाहता हूं, UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, Delhi board, ये पांच स्टेट बोर्ड जो हिंदी मीडियम में डील करते हैं, अगर इनसे रिलेटेड आपका कोई भी दोस्त है, आपका कोई भी भैया भाई बहन है, कोई भी जानकार है, सिबलिंग्स हैं, कजिन्स हैं, तो उनको बताओ यार बच्चा कि Magnet Brains यूट्यूब चैनल पर, Hindi medium Magnet Brains YouTube channel पर क्लास 6 से क्लास 12 हिंदी मीडियम वाले बच्चों की भी तगड़ी पढ़ाई चल रही है, तो वो भी आ सकते हैं। आ क्या सकते हैं, आना ही चाहिए यार, पैसे बचाओ अपने माँ बाप के, इतने हार्ड अर्न्ड मनी है, बड़ी मेहनत से कमाया जाता है, तो उनका पैसा बचा लो by studying on our YouTube channel. अगर आप इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं क्लास 6 से क्लास 12 cbse बोर्ड के, तो आपके लिए नोट्स डाउनलोड करने की बढ़िया सुविधा है। हमारी वेबसाइट पर आ सकते हैं www.magnetbrains.com या फिर हमारा एप्लीकेशन बेटा आप इंस्टॉल कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर से। बस दोनों ही जगह कहीं भी आप आके आपको एक काम करना है, Grab E-Notes पे क्लिक करना है। जैसे ही Grab E-Notes पे क्लिक करोगे आपको एक ऐसे पेज पर आगे फॉरवर्ड कर दिया जाएगा जहां से आप अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग क्लास 6 से क्लास 12 तक अपनी क्लास सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं जिस सब्जेक्ट की आपको नोट्स की आवश्यकता है। उसके बाद आपको इंग्लिश मीडियम के cbse बोर्ड के नोट्स डाउनलोड हो जाएंगे, जो कि एक नंबर नोट्स होंगे बेटा। मैं फिर बोल दे रहा हूं, 6 to 12 CBSE board and that too EM, that is English medium. Clear है? अगर सब कुछ बढ़िया लगा हो तो लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना वीडियो को। जल्दी मिलेंगे Next Video में। Till then happy learning, take care.